हम लोग ये बात भी जानते हैं कि डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास अपॉन में वॉल्यूम, और वेट बराबर होता है डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम। कि मान लीजिए अगर 10 ग्राम की स्पेसिफिक हीट मतलब हीट कैपेसिटी कुछ है तो 1 ग्राम के लिए क्या करेंगे, मास से डिवाइड, तो ये बन जाती थी हमारे पास स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब आप लोग ये बात जानते होंगे मेरे शेरों, क्या कि हम लोग ये बात जानते हैं कि हीट कैपेसिटी जो होता है, हीट कैपेसिटी बराबर होता है change in heat with respect to change in temperature. तो देखो हमने हीट भी कैलकुलेट कर ली, क्योंकि हीट और एंथैल्पी तो एक ही बात है कांस्टेंट प्रेशर पे। हमने डेल्टा एच भी कैलकुलेट कर लिया, डेल्टा यू भी कैलकुलेट कर लिया, सबकी वैल्यू सेम है।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं हर्ष त्यागी बाहुबली PhysicsWallah प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूं RAFTAAR Batch के अंदर। और आज हम स्टार्ट करेंगे बेटा जी thermodynamics का लेक्चर नंबर 6। और आज के लेक्चर में हम दो महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ेंगे जिनका नाम होगा Second Law of Thermodynamics और Bomb Calorimeter, जो कि मैंने लास्ट वाली क्लास में करवाया था। ये जो कॉन्सेप्ट है Bomb Calorimeter, हो सकता है कि इसके क्वेश्चन आपको एनसीईआरटी में देखने को मिले या ना मिले, इसीलिए मेरा ये उद्देश्य रहता है कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन मैं इसके ऊपर कराऊं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सबसे पहले आपके सामने क्वेश्चन है Bomb Calorimeter को जहां पर मैंने कल छोड़ा था उसके आगे बढ़ना है। क्या कहा गया जरा देखिए। इसने बोला when 100 ml of 0.1 molar AgNO3 is mixed with 100 ml of 0.1 molar HCl in a contain in a constant pressure calorimeter। देखिए ये जो कैलोरीमीटर है कांस्टेंट वॉल्यूम पर नहीं है, ये क्या है, कांस्टेंट प्रेशर कैलोरीमीटर है, यानी इस बार प्रेशर क्या रहेगा, कांस्टेंट। चलिए, the temperature of the mixture increases from 17 to 20 degree Celsius, ये चेंज आया है हमारे पास due to the following reaction, और रिएक्शन हमारे पास ये वाली हुई है। इसने पूछा है if density of combined solution, पूरे सॉल्यूशन की जो डेंसिटी है वो 1 ग्राम पर एमएल है, एंड स्पेसिफिक हीट जो है वो 4.2 ग्राम जूल पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस है। और इन्होंने बोला है the delta H of the reaction, हमसे ये पूछा है calculate delta H, delta U, Q and W for the phase transformation and chemical reaction is. जरा देखिए बेटा, मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा, बहुत ही सिंपल है। W भी कैलकुलेट करेंगे, Q भी कैलकुलेट करेंगे, डेल्टा U भी कैलकुलेट करेंगे और डेल्टा H भी कैलकुलेट करेंगे। कैसे, जरा सिंपल है। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूं कि जब मैं इसकी बात करूंगा, इसकी रिएक्शन कराऊंगा AgNO3 aqueous plus HCl aqueous gives AgCl, ये बेटा AgCl है, राइट, AgCl solid plus के HNO3, ये भी हमारे पास एक्वस है। अब आप समझिएगा मेरी एक छोटी सी बात क्या है, जरा देखिए। अगर मैं इसके वॉल्यूम लेता हूं बेटा जी 100 ml, ठीक है, और मोलैरिटी मैंने ली 0.1। आप लोगों को मोल कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ाया था, और जब मैंने मोल कॉन्सेप्ट पढ़ाया था तो आपको मोल का एक फॉर्मूला बताया था, वो क्या था कि मोल बराबर होता है सर मोलैरिटी इंटू में वॉल्यूम। तो क्या मैं मोलैरिटी इंटू में वॉल्यूम को जब मल्टीप्लाई करूंगा तो यहां पर एन क्या आएंगे मेरे पास 10, और वो भी क्या आएंगे मिलीमोल। क्यों आए मेरे पास 10 मिलीमोल, बोलिए क्यों आए मेरे पास 10 मिलीमोल? क्योंकि मैंने मल्टीप्लाई करी और साथ ही में मैंने वॉल्यूम को ले रखा है एमएल में, इसलिए मोल ना आकर यहां पर मिलीमोल आएंगे। आगे देखिए भाई, आगे हमारे पास आ गया एचसीएल। इसने एचसीएल का भी कितना लिया 100 ml, राइट, 100 ml, और इसने मोलैरिटी क्या करी भाई 0.1 मोलर, ठीक है भाई, और इसके भी मिलीमोल जो आएंगे वो कितना आएंगे 10 मिलीमोल ही आएंगे। अगर आप रिएक्शन को खास तौर पे देखते हो, ध्यान से देखते हो, तो इसका एक मिलीमोल इसके एक मिलीमोल के साथ रिएक्शन करेगा, तो इसके 10 मिलीमोल इसके 10 मिलीमोल के साथ रिएक्शन करेंगे, यानी ये कंप्लीट रिएक्शन हो जाएगी एक तरीके से, हाँ या ना? आप कहोगे सर रिएक्शन तो कंप्लीट हो जाएगी, पर मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर मैंने स्टार्टिंग में इसको एक अलग बीकर में ले रखा होगा, इसको मैंने एक अलग बीकर में ले रखा होगा, और जब मैंने इन दोनों को मिक्स किया होगा तो मिक्स करने के बाद, मिक्स करने के बाद मेरे पास एक सॉल्यूशन बना होगा नया वाला। अभी जो नया सॉल्यूशन बना है, ध्यान से समझिएगा, इसकी टोटल वॉल्यूम क्या है, इसकी टोटल वॉल्यूम हो जाएगी 200 ml, क्योंकि हम लोग ये बात जानते हैं कि भाई वॉल्यूम एक एडिटिव प्रॉपर्टी है, अगर हम एक सॉल्यूशन को दूसरे सॉल्यूशन में ऐड करेंगे तो दोनों की वॉल्यूम ऐड हो जाएगी। देखिए 100 ml और 100 ml जोड़ा तो मेरे पास कितना आ गया 200 ml। और इस सॉल्यूशन की हमें डेंसिटी भी दे रखी है, वो क्या है जरा देखिए, डेंसिटी दे रखी है हमें कितनी, डेंसिटी दे रखी है 1 ग्राम पर ml। हम क्यों कर रहे हैं इसके लिए ऐसा, इसका यहां पर हम इस मतलब सॉल्यूशन को इतना महत्व क्यों दे रहा है, क्योंकि सॉल्यूशन की स्पेसिफिक हीट दे रखी है, और स्पेसिफिक हीट कितने के लिए होती है बेटा जी, 1 ग्राम के लिए। तो हम ये चाहते हैं कि पूरे सॉल्यूशन का एक बार वेट पता लग जाए ताकि हमें इसकी सी की वैल्यू पता लग जाए। तो जरा देखिए बेटा, बहुत सिंपल है, हम लोग ये बात भी जानते हैं कि डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास अपॉन में वॉल्यूम, और वेट बराबर होता है डेंसिटी इनटू में वॉल्यूम। डेंसिटी 1 थी, वॉल्यूम 200 ml थी, यानी कहीं ना कहीं जो ये वेट बनेगा 200 ग्राम बनेगा कि नहीं बनेगा। आप कहोगे सर ये बात तो हमें समझ में आ गई, ठीक है, हमें दे रखी है स्पेसिफिक हीट यानी CSH, और आप लोगों को मैंने बताया था कि स्पेसिफिक हीट किसके बराबर होती थी बेटा जी, total heat capacity divide by mass, ऐसे ही करते थे हम लोग, हाँ या ना, कि मान लीजिए अगर 10 ग्राम की स्पेसिफिक हीट को मतलब हीट कैपेसिटी कुछ है तो 1 ग्राम के लिए क्या करेंगे, मास से डिवाइड, तो ये बन जाती थी हमारे पास स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। अब यहां पर जब मैं वैल्यू रखूंगा 4.2 और बराबर सी, मास कितना हो जाएगा बेटा जी पूरे सॉल्यूशन का 200 ml। तो जब इसको मैं सी को सोल्व करूंगा तो मेरे पास कितना आ जाएगा बेटा, मेरे पास आएगा एट्टी फोर और दो ज़ीरो यानी एट फोर ज़ीरो और ये आ जाएगा जूल। ठीक है भाई, जूल पर केल्विन। ठीक है भाई, ये आ गया हमारे पास एट फोर्टी। अब आप लोग ये बात जानते होंगे मेरे शेरों, क्या कि हम लोग ये बात जानते हैं कि हीट कैपेसिटी जो होता है, हीट कैपेसिटी बराबर होता है change in heat with respect to change in temperature, हाँ या ना? अच्छा एक बात और ध्यान रखनी है, इस बार उसने बोला है कि हमने ऐसा कैलोरीमीटर लिया है जिसमें प्रेशर कांस्टेंट होता है, और यदि इसमें प्रेशर कांस्टेंट होगा बेटा तो क्यू डी क्यू की जगह पर हम क्या कर देंगे, पी, राइट। और हम लोग ये भी जानते हैं होंगे बेटा कि डी एच जो होता है एंथैल्पी चेंज, क्या वो कांस्टेंट प्रेशर पर हीट चेंज को ही बोलते थे? आप कहोगे यस सर, बिल्कुल यही बात थी। मैंने कहा बहुत बढ़िया। चलिए तो जैसे पहले मैं यहां पर डी क्यू निकालूंगा, देखिए डी क्यू निकालूंगा तो वो हो जाएगा सी इंटू में डी टी। अब सी की वैल्यू आई है 840, चेंज इन टेम्परेचर कितना हो जाएगा बेटा, ध्यान से देखिए, टेम्परेचर चेंज हुआ है ट्वेंटी सेवनटीन डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस, तो हमारे पास 3 का चेंज आ जाएगा भाई। तो चेंज इन टेम्परेचर कितना हो गया 3 का, तो ये हमारे पास हीट आ गई है बेटा जी कितने के लिए, कितने के लिए बोलो, जब हमारे पास इसका 10 मिलीमोल यानी 0.01 मोल था। इस रिएक्शन के हिसाब को अगर देखा जाए, इस रिएक्शन को अगर देखा जाए तो इस रिएक्शन के हिसाब से यहां पर 1 लिखा हुआ है, है ना भाई, 1 मोल। तो 1 मोल के लिए एक तरीके से कितनी हीट निकली होगी ये भी हमें ध्यान रखना है, तो प्लीज समझिएगा। मैं क्या कहूंगा बेटा जी, when, when 10 millimole, 10 millimole of AgNO3 plus 10 millimole HCl react, तो जो आपके पास हीट निकलेगी, टोटल हीट जो निकलेगी, total heat dQ at constant pressure, वो बराबर आ जाएगी इसकी मल्टीप्लाई 840 इंटू में 3। ठीक, अब आप मुझे बताइए उस रिएक्शन में एक मोल है और एक मोल में कितने मिलीमोल होते हैं बताइए, 1000। तो क्यों ना मैं इस वाली इक्वेशन को 100 से मल्टीप्लाई करता चलूं, उधर भी उधर भी, तो मेरे पास कितना आ जाएगा जरा देखिए भाई कि सर मैंने क्या काम कर दिया, when 1000 millimole of AgNO3, मैंने एक तरीके से 100 से मल्टीप्लाई करी है, 10 पहले से था, AgNO3 1000 millimole HCl के साथ रिएक्शन करेंगे तो हमारे पास रिएक्ट्स, तो हम लिखेंगे क्या भाई, टोटल हीट जो हमारे पास निकलेगी भाई, टोटल हीट वो भी कब, एट कांस्टेंट प्रेशर, तो वो हो जाएगी 840 इंटू में 3 इंटू में 100। ठीक है, तो ये हमारे पास आ जाएगी जूल।
अब इसको कुल किलो जूल में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, हमें थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमारे पास कितनी आएगी, D Q at constant pressure बराबर हो जाएगा हमारे पास एट फोर जीरो इंटू में थ्री इंटू में हंड्रेड डिवाइड बाय वन थाउजेंड, तो तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो जाएगी और आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री फोर जा हो जाएगा हमारे पास कितना ट्वेल्व, और थ्री एट जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में वन जोड़ेंगे तो ट्वेंटी फाइव ये आ जाएगी किलो जूल। ठीक है भाई, कांस्टेंट प्रेशर पे हीट हमने निकाल ली। अब आप एक बात जानते होंगे मेरे शेरों, क्या आप लोग ये जानते हो कि कांस्टेंट प्रेशर पे हीट डीएच के बराबर है, तो एक तरीके से इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच की वैल्यू कितनी आ गई, आप कहोगे सर 252 किलो जूल, राइट और रॉन्ग, हाँ या ना बोलिए। आप कहोगे सर बिल्कुल ये बात समझ में आ गई। अब हमें पता है भाई, अब मैं निकालना चाहता हूं डेल्टा यू, तो हमें एक रिलेशन भी पता था, we know that, we know that delta H बराबर क्या होता है, delta U plus delta NGRT, ठीक है, डेल्टा एनजीआरटी। आप बताइए इस रिएक्शन के अंदर क्या इस रिएक्शन में डेल्टा एनजी की कोई वैल्यू होगी? क्या किसी भी रिएक्टेंट या राइट हैंड साइड में, प्रोडक्ट साइड में आपको कोई गैसियस स्पीसीज दिख रही है? आप कहोगे सर जी नहीं दिख रही। अगर नहीं दिख रही होगी तो उसके लिए डेल्टा एनजी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो यार। और यदि यहां पर डेल्टा एनजी की वैल्यू जीरो हो जाएगी, क्योंकि इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एनजी जीरो हो जाएगा, तो ये टर्म किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर। तो हम कहेंगे डेल्टा एच जो है डेल्टा यू के बराबर है, डेल्टा एच जो है वो डेल्टा यू के बराबर है। और वर्क डन किसके बराबर हो जाएगा बेटा जी, यहां पर बोलिए वर्क डन किसके बराबर हो जाएगा, जीरो, because work done किसके बराबर होगा, डेल्टा एनजीआरटी के बराबर। और ये वैल्यू तो हम पहले से ही जीरो कर चुके हैं, तो वर्क डन कितना हो जाएगा बोलिए, आप कहोगे सर जीरो आंसर होगा। तो देखो हमने हीट भी कैलकुलेट कर ली, क्योंकि हीट और एंथैल्पी तो एक ही बात है कांस्टेंट प्रेशर पे। हमने डेल्टा एच भी कैलकुलेट कर लिया, डेल्टा यू भी कैलकुलेट कर लिया, सबकी वैल्यू सेम है। डिफरेंस क्या है कि वर्क डन जीरो होगा बस। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया है और आपको ये Bomb Calorimeter जो है समझ में आ रहे हैं, इसके क्वेश्चन आपने लास्ट वाले लेक्चर में भी करे हैं, तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि सर ये वाला टॉपिक हमने पढ़ा नहीं था पहले, लेकिन अभी हमें समझ में आ रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं मैं, आगे बढ़ता हूं मैं। अगला क्वेश्चन दिया गया है, आईआईटी का क्वेश्चन था ये, ठीक है, आईआईटी पीवाईक्यू है, ईयर मैं भूल गया। इसने बोला है for the following reaction at constant pressure predict if delta H डेल्टा एच जो है वो ज्यादा होगा डेल्टा यू से, डेल्टा एच छोटा होगा डेल्टा यू से, और डेल्टा एच बराबर होगा डेल्टा यू से। अब आप मुझे एक बात बताइए, हम लोग एक बात जानते हैं कि डेल्टा एच बराबर होता है डेल्टा यू प्लस के delta N G R T से, ठीक है, यही होता है बेटा। हमें क्या करना है कि इन तीनों रिएक्शन के लिए डेल्टा एन जी क्या करना है, कैलकुलेट करना है, और डेल्टा एन जी अगर हमने कैलकुलेट कर लिया तो हमारे पास रिलेशन अपना भी बन जाएगा। अब जरा देखिए, पहली वाली रिएक्शन में लेफ्ट हैंड साइड में क्या होगा, दो मोल है गैस के, राइट हैंड साइड में क्या होगा, एक मोल हाइड्रोजन का, एक मोल फ्लोरीन का। तो हम क्या लिखेंगे बेटा यहां पर, किस रिएक्शन के लिए डेल्टा एन जी जीरो है, प्लीज समझिएगा। अगर इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एन जी जीरो होगा तो ये टर्म अपने आप में क्या हो जाएगा, जीरो, और यदि ये टर्म अपने आप में जीरो हो गया तो डेल्टा एच किसके बराबर हो जाएगा, डेल्टा यू के बराबर। तो ऐसे मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। तो यहां पर तो हमें ये बात पता लग गई है कि सर यहां पर डेल्टा एच जो है वो डेल्टा यू के बराबर है। अगले वाली रिएक्शन देखिए भाई, अगली रिएक्शन में क्या होगा, हमें पता है कि भाई राइट हैंड साइड में दो मोल है गैस के और लेफ्ट हैंड साइड में वन और थ्री फोर है, दो में से अगर चार जाएंगे तो डेल्टा एन जी कितना आ जाएगा इसके लिए भाई, माइनस के टू। अब यहां पर अगर मैं सॉल्व करूं इसके लिए, ये तो मैंने पहले वाली के लिए सॉल्व करा था, अब मैं सेकंड वाले के लिए अगर सॉल्व करूं तो मुझे पता है कि डेल्टा एच बराबर होगा delta U plus delta N G, यही बात होती है भाई। अब डेल्टा एन जी की जगह पर अगर मैं टू रख दूं माइनस के, तो डेल्टा एच का मतलब क्या होगा, डेल्टा यू माइनस के टू आर टी। अब आप समझिए, इन इन इक्वेशन को लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को बराबर तब करना पड़ रहा है जब हम डेल्टा यू में से, जब हम डेल्टा यू में से माइनस के टू आर टी घटा रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा, डेल्टा यू की वैल्यू डेल्टा एच से बड़ी है। या इसको अगर वैसे भी रिलेशन करना चाहो तो आप इस टर्म को इधर ले आओ, तो डेल्टा एच प्लस के टू आर टी बराबर डेल्टा यू, यानी डेल्टा यू तो डेल्टा एच के बराबर तब होगा जब डेल्टा एच अपने आप में टू आर टी और जोड़ लेगा। इसका मतलब डेल्टा यू ओवरऑल बहुत बड़ा है। तो आप कहोगे सर यहां पर हो जाएगा डेल्टा एच जो होगा वो छोटा है और डेल्टा यू जो है वो बड़ा है। नेक्स्ट वाले केस में देखिए, अगर मैं यहां पर डेल्टा एन जी कैलकुलेट करूं मेरे शेरों, तो आपको पता है कि ये भी गैस है और ये भी गैस है, हाँ या ना भाई? देखो वाटर के बराबर में क्या लिखा हुआ है गैस, और एनओ के बराबर में क्या लिखा हुआ है गैस। तो सिक्स और फोर कितने मोल हो जाएंगे, टेन। लेकिन लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे क्या, फोर और फाइव कितने हो गए, नाइन। तो यहां पर जो डेल्टा एन जी आएगा वो आएगा टेन माइनस के nine equals to plus one. और यहां के लिए अगर मैं थर्ड वाली इक्वेशन के लिए देखता हूं रिलेशन, तो डेल्टा एच बराबर होगा डेल्टा यू प्लस के delta N G R T, और ये बराबर होगा क्या, डेल्टा एच बराबर डेल्टा यू प्लस के आर टी। इसका मतलब क्या हुआ, कि डेल्टा यू की औकात डेल्टा एच के बराबर तब होगी जब वो अपने आप में आरटी जोड़ लेगा, यानी डेल्टा यू ऑलरेडी अपने आप में छोटा होगा। तो हम कहेंगे इस बार इस बार डेल्टा एच जो है वो बड़ा है और डेल्टा यू बेटा जी छोटा है। तो आप लोगों को केमिकल रिएक्शन देखकर भी ये आइडिया लगाना पड़ेगा कि डेल्टा एच की वैल्यू बड़ी होगी या छोटी होगी, डेल्टा यू की वैल्यू बड़ी होगी या छोटी होगी, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन भी आईआईटी जेईई में आने के चांसेस उनके ज्यादा रहते हैं। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या कहा गया है जरा देखिए। इसने बोला है calculate W and delta U for 1 mole of liquid benzene is vaporised at its boiling point. ये बेटा जी बॉइलिंग पॉइंट था यहां पर, basically point at its boiling point 80 degree Celsius and 1 ATM pressure. यहां पर बोला गया है कि delta H of vaporisation for the liquid is 30.7 kilo joule per mole at 80 degree Celsius और आर की वैल्यू दे रखी है ये वाली। आप मुझे एक बात बताएंगे, मेरे पास अगर मेरे पास बेंजीन है सी सिक्स एच सिक्स, तो पहले ये क्या होगी बेटा जी लिक्विड। अब मैंने क्या काम कर दिया, प्रेशर मेरे पास 1 एटीएम था जो कि दे रखा है, और मैं ये भी जानता हूं बेटा जी कि उस कंडीशन में जो टेम्परेचर था बॉइलिंग टेम्परेचर वो 80 डिग्री सेल्सियस था। अगर हम ये कंडीशन करते हैं तो हमारे पास बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स पहुंच जाएगा ऐसे, और किस में पहुंचेगा ये ये पहुंचेगा जी गैस स्टेट में, क्योंकि आप लोगों को पता है कि भाई बॉइलिंग पॉइंट के बाद तो या बॉइलिंग पॉइंट पर तो क्या होता है लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो ही जाता है। अब जरा देखिए इस रिएक्शन के लिए अगर मैं कहूं कि भाई डेल्टा एनजी की वैल्यू जो है वो 1 है, क्योंकि प्रोडक्ट की साइड में गैस का एक मॉलिक्यूल और लेफ्ट हैंड साइड में गैस का कोई मॉलिक्यूल नहीं है, तो 1 माइनस के जीरो ही करेंगे ना हम लोग। अब यहां पर डेल्टा एच की वैल्यू हमें दे रखी है, देखो डेल्टा एच इस रिएक्शन का दे रखा है वेपराइजेशन कितना, आप कहोगे सर 30.7, 30.7 किलो जूल पर मोल दे रखा है। ध्यान से समझिएगा, अगर आप इसका एक मोल ले रहे हो तब आपके पास कितना हो जाएगा 30.7 किलो जूल दे रखा है। आपको डेल्टा यू कैलकुलेट करना है। हम एक बात जानते हैं, we know that, ये बात आप भी जानते होंगे बेटा जी, क्या जानते हो जरा देखिए, डेल्टा एच बराबर होता है delta U plus delta NGRT. आप लोगों को कुछ नहीं करना है, डेल्टा एच की जगह पर आप डेल्टा एच रखोगे 30.7 किलो जूल, डेल्टा यू आपको क्या करना है भाई कैलकुलेट करना है, डेल्टा एनजी इस रिएक्शन के लिए कितना है, आर की वैल्यू कितनी दे रखी है 8.3 जूल पर मोल पर केल्विन। तो समझिएगा इस बात को, जब आप आर की वैल्यू रखोगे ना बेटा 8.3, ये वैल्यू आपने किलो जूल में रखी है, इसको जूल में नहीं, इसको भी किलो जूल में कन्वर्ट कर लेना। तो यहाँ पर आप 10 की पावर माइनस के 3 से मल्टीप्लाई कर लेना। फिर आपको दिया है टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या है 80 डिग्री सेल्सियस। तो बेटा जी यहाँ पर हम केल्विन में रखते हैं तो टेम्परेचर कितना हो जाएगा बोलो, आप कहोगे सर 80 प्लस के 273, ये वैल्यू हम यहाँ पर रखेंगे और रखने के बाद डेल्टा यू कैलकुलेट कर लेंगे, आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट आ जाएगा। इस क्वेश्चन का नाम मैं दे रहा हूं बेटा जी बाहुबली क्वेश्चन, ठीक है भाई। क्या दिया मैंने, बाहुबली क्वेश्चन दे दिया, और इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे और अपना नेम के साथ भी अपना भी नाम बताएंगे भाई, कौन कौन हो और कहां से हो, ठीक है। चलिए तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन खत्म हो गया। अब जरा देखिए भाई, यहां पर दिया गया है what is delta U when two, uh, two mole of liquid water vaporize at 100 degree Celsius, the heat of vaporization delta H की वैल्यू दे रखी है आपको कितनी, 40.66 किलो जूल पर मोल। तो जरा देखिए बड़ा सिंपल है यार, बड़ा सिंपल है ये क्वेश्चन। आप लोग पहले ये समझेंगे कि हमारे लिए लिक्विड वाटर के 2 मोल के लिए पूछा गया है। पहले आप क्या करेंगे जरा देखिए, आप लोग जानते होंगे कि एक तरफ आप लिख दोगे H2O लिक्विड, और आप जब इसको कन्वर्ट करोगे H2O तो यहां पर कितना आएगा बेटा जी, यहां पर कितना आएगा बोलिए। आप कहोगे सर यहां पर मैंने लिख दिया H2O गैस, मैंने कहा ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं है। अब आप इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एनजी देखो कितना होगा। सबसे पहले जब आप डेल्टा एनजी कैलकुलेट करोगे यहां पर, तो आपके पास आएगा कि सर डेल्टा एनजी तो इस रिएक्शन के लिए 1 हो जाएगा, क्योंकि प्रोडक्ट की साइड में 1 है और रिएक्टेंट की साइड में एक भी गैस मॉलिक्यूल नहीं है। ठीक है भाई, डेल्टा एच दे रखा है हमें इस रिएक्शन के लिए कितना, 40.66 किलो जूल पर मोल, एक मोल के लिए दे रखा है, किलो जूल पर मोल दे रखा है। क्या इसको मैं चलो जूल में लिख देता हूं, तो मेरे पास आएगा 40660 है ना भाई, 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा ये हमारे पास जूल पर मोल। अब मेरा आप लोगों से एक अनुरोध है कि आप लोगों को डेल्टा एच और डेल्टा यू में रिलेशन पता ही है इक्वेशन के हिसाब से, तो वी नो दैट, हम क्या जानते हैं मेरे बच्चों, हम जानते हैं सर वी नो दैट कि सर डेल्टा एच जो है वो डेल्टा यू प्लस के डेल्टा एनजीआरटी के बराबर होता है भाई, हाँ या ना कहो यार, आपको सर बिल्कुल सही बात है। अब डेल्टा एच जो होगा, क्या वो delta U, sorry delta H तो हमें दे रखा है ऑलरेडी कितना, 40660 बराबर डेल्टा यू हमें कैलकुलेट करना है भाई। डेल्टा एनजी कितना हो जाएगा आर और 1, और आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी 8.3 दे रखी है, रखनी है, हाँ भाई 8.314, और टेम्परेचर हो जाएगा कितना भाई 100 डिग्री सेल्सियस दिया है हमें टेम्परेचर, उसको जब आप केल्विन में कन्वर्ट करोगे तो 100 में 273 जोड़ दोगे यानी 373 हो जाएगा भाई।
हाँ या ना? अब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू रख देना टी की और डेल्टा यू कैलकुलेट करना है। तो ये जो डेल्टा यू आएगा ये आएगा वन मोल के लिए, क्योंकि ये रिएक्शन, ये वाली वैल्यू किसके रखी है हमने, वन मोल के लिए। डेल्टा एनजी कितने के लिए कैलकुलेट करा है, वन मोल के लिए। तो यहाँ से जो डेल्टा यू आएगा वो वन मोल के लिए आएगा। टू मोल के लिए क्या करोगे, दो से मल्टीप्लाई कर दोगे, और दो से जो भी मल्टीप्लाई करोगे जो भी आपका आंसर आएगा वही मुझे कमेंट बॉक्स में चाहिए टाइम के साथ। तो ये आपके पास करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, इसका नाम हो जाएगा देवसेना। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का नाम हो गया देवसेना। तो इस वाले क्वेश्चन का नाम और इसका आंसर भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे। तो I hope आप लोग ये बात सीख चुके हो। अब हम बात करेंगे बेटा जी Second Law of Thermodynamics के बारे में। देखिए इसके बाद हम बात करेंगे Second Law of Thermodynamics के बारे में, और थोड़ी सी कमी के बारे में बताऊँगा, फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की कमी बताऊँगा। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को ऐसा लगता था कि दुनिया की जितनी भी एक्सोथर्मिक रिएक्शन है वो पॉसिबल है। ठीक है भाई, उनको ऐसा लगता था कि दुनिया में हर एक चीज अपने आप को स्टेबल करना चाहती है, और सपोज करिए कि अगर वो स्टेबल करना चाहे तो स्टेबल कब होगी, जब उसकी एनर्जी कम होगी। और उसकी एनर्जी कब कम होगी, जब वो एनर्जी रिलीज करेगा। और जब वो एनर्जी रिलीज करेगा तो वैसी रिएक्शन को क्या कहेंगे हम लोग, एक्सोथर्मिक। भाई यही तो हमने पढ़ा है। आप कहोगे सर अब थोड़ा थोड़ा दिमाग में आ रहा है। यानी फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics ये बात कहता था कि दुनिया में जितनी भी प्रोसेस अपने आप में हो रही है, स्पॉन्टेनियस हो रही है, इस नेचर में जो कुछ हो रहा है वो वो रिएक्शन हो रही है जहाँ पर डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव होगी, यानी एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगी। और इसके हिसाब से एंडोथर्मिक प्रोसेस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोई चीज अपने आप को क्यों अनस्टेबल करेगी। एंडोथर्मिक प्रोसेस का मतलब क्या होता है कि किसी स्पीसीज की पहले एनर्जी कम है, हम उसको हीट देते हैं या एनर्जी देते हैं, फिर उसको प्रोडक्ट बना लेते हैं, यानी उसकी एनर्जी बढ़ा देते हैं। तो भला कोई अनस्टेबल चीज अपने आप को स्टेबल क्यों करना चाहती होगी? इसीलिए कई बार ये स्टेटमेंट देकर फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics आगे बढ़ जाता है। फिर हमने नेचर में ऑब्जर्व किया कि यार एक बात बताओ, सोचना प्लीज मेरी बात, जब हमारे पास ओशन होता है, ओशन, ओशन का मतलब समझते हो ना भाई, मतलब समुद्र। सपोज करिएगा हमारे पास ऐसे समुद्र है, ये समुद्र होगा, ये बात आप जानते होंगे मेरे बच्चों। आप कहोगे सर बिल्कुल, ये बात हमें जानते हैं कि सर इस तरीके से समुद्र होता है जैसे आपने बनाया। और दूसरा आपको क्या समझना है भाई, दूसरा आपको यह भी समझना होगा कि भाई कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं सूरज की रोशनी उसके ऊपर गिरती होगी भाई, हाँ है ना। ये क्या हो जाएगा, सन। अगर ये सन है तो कहीं ना कहीं इसकी जो एनर्जी है या हीट है या फोटॉन्स है वो उससे स्ट्राइक करते होंगे कि नहीं करते होंगे। आप कहोगे सर ये बात तो पॉसिबल है। आपने ये भी देखा होगा कि यहाँ से जो ये आपके पास लिक्विड वाटर होता है, लिक्विड वाटर के जो ऊपर वाले पार्टिकल होते हैं लिक्विड वाले जो ऊपर वाले पार्टिकल होते हैं वहां पर net van der Waals force zero नहीं होता, और यहां से कुछ पार्टिकल ऐसे बाहर की तरफ क्या होते हैं भाई नेचर में, बोलिए, नेचर में ऐसे वेपराइज होते रहते हैं। और अब क्योंकि ये पार्ट इकोसिस्टम का है तो इसको हम क्या कहेंगे भाई, इवेपोरेशन, बोलिए इवेपोरेशन। और ऐसे ऐसे धीरे धीरे जब ये वेपोराइजेशन होगा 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 तो हमारे पास क्या हो जाएगा बेटा, एक टाइम आएगा जब हमारे पास ऐसे क्लाउड की फॉर्मेशन होगी। क्या होगी बेटा जी, ध्यान से देखिएगा, क्या हो जाएगी हमारे पास यहां पर, क्लाउड की फॉर्मेशन होगी। तो जरा देखिए, तो भाई ये हमारे पास हो गया क्लाउड। अब मुझे बताओ, क्लाउड, क्लाउड का जो बनना होता है, क्लाउड का जो बनना होता है वो नेचर का पार्ट है या नहीं? अगर ये नेचर का पार्ट है, अगर ये नेचर का पार्ट है और ये प्रोसेस नेचर में होती है, ये प्रोसेस नेचर में होती है, तो भाई आप कहोगे सर ये प्रोसेस तो स्पॉन्टेनियस है, अपने आप से होती है, ये तो कोई कराता थोड़ा ही है कि कोई जाता है पहले समुद्र के पास फिर उसको धमकाता है, ओए सुन चल जल्दी क्लाउड बन जा, हम तेरे को आग लगा देंगे, हम तेरे को ये कर देंगे, क्या ऐसा पॉसिबल है? आप कहोगे नहीं सर ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो जरा देखिए, जरा देखिए मेरे बच्चों, अब यहां पर जब हमारे पास लिक्विड वाटर था और ये वेपर में कन्वर्ट हुआ, तो इस प्रोसेस के लिए, इस प्रोसेस के लिए डेल्टा एच क्या था बेटा जी? डेल्टा एच था पॉजिटिव, यानी ये जो प्रोसेस है फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड, ये जो प्रोसेस है इसको क्या कहेंगे? फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड। क्या आपको लगता है कि ये एक एंडोथर्मिक प्रोसेस है? आप कहोगे yes sir, it is an endothermic process, it is an endothermic process. और बेटा जी इस प्रोसेस को first law of thermodynamics explain नहीं कर पाया, क्योंकि हमें यह बात पता थी कि फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के हिसाब से रिएक्शन वही हो सकती है पॉसिबल, मतलब पॉसिबिलिटीज वही हो सकती है जो एक्सोथर्मिक हो, एंडोथर्मिक हो ही नहीं सकती। तो हम कहेंगे भाई दिस फिनोमेना, या कह सकते हैं first law of thermodynamics, first law of, first law of thermodynamics Can not explain, can not explain this phenomena. इस फिनोमिना को या इस घटना को first law of thermodynamics explain कर ही नहीं पाता। यानी फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड की बात कर रहे हैं हम लोग। पूरा हमने ये बात समझी। अब आगे बढ़ते हैं भाई, अब आगे बढ़ते हैं कि इसको कौन एक्सप्लेन करने के लिए आता है। इसको आता है एक्सप्लेन करने के लिए एक नया टर्म, या मतलब एक नया लॉ जिसका नाम होगा Second Law of Thermodynamics, और वहां पर एक नई एंटिटी का नाम होगा जिसको कहेंगे हम Entropy. ठीक है, Entropy देखते हैं अभी कौन सी स्लाइड पे मैंने Entropy को रखा हुआ है भाई। हाँ देखिए, अब हम बात करेंगे Second Law of Thermodynamics के बारे में। ठीक है भाई, Second Law of Thermodynamics और Second Law of Thermodynamics की जो स्टेटमेंट है, जैसे कई बार क्वेश्चन आता है कि which statement is correct और which statement is incorrect, तो आपको ध्यान रखना है कि ये जो स्टेटमेंट है ये हमारे पास Second Law of Thermodynamics की ही स्टेटमेंट है। ठीक है भाई, और ये क्या कहता है जरा देखिए। इसने बोला है कि no process is possible whose sole result is the transfer of heat from a body of lower temperature to a body of higher temperature. इनका कहने का मतलब है कि अगर मेरे पास दो बॉडी होंगी, ठीक है भाई, दो बॉडी होंगी, एक का टेम्परेचर क्या होगा, लो टेम्परेचर, और दूसरे का क्या हो जाएगा भाई, हाई टेम्परेचर। तो ये कहते हैं कि भाई आप कभी भी ऐसा नहीं कर सकते कि जिसका टेम्परेचर लो हो आप उससे हीट निकालकर, उससे हीट निकालकर हाई टेम्परेचर वाली बॉडी को दे देते हो। ठीक है, तो हम लिखेंगे भाई अगर यहां पर हीट ट्रांसफर होगी, heat transfer can not possible, बस ये बात समझनी है। लेकिन जो आपके पास हाई टेम्परेचर वाली वस्तु होती है, कोई भी बॉडी होती है, अगर मान लो मैं ब-, हाई टेम्परेचर वाली और छो-, कम टेम्परेचर वाली दो वस्तुओं को आपस में रख दूं, तो आप लोग ये जानते हैं कि थोड़ी देर में हाई टेम्परेचर वाली की हीट थोड़ी कम होने लगेगी और जिसका टेम्परेचर लो था पहले से उसके अंदर जब थोड़ी सी हीट एंटर करेगी तो उसका टेम्परेचर बढ़ने लगेगा। तो हम कहेंगे भाई यहां पर इस डायरेक्शन में हीट ट्रांसफर पॉसिबल नहीं है, बट अगर हम बात करें hot to, hot to low temperature वाली, तो हम कहेंगे heat transfer can be possible, heat transfer can be possible, can be possible. ये है भाई, ये इसकी पहली स्टेटमेंट है जो आपको याद रखनी है। ठीक है, दूसरी स्टेटमेंट देखिए भाई, दूसरी स्टेटमेंट एक नए साइंटिस्ट के नाम पर है जिनका नाम है केल्विन, जिनके नाम पर आप पढ़ते हो टेम्परेचर के यूनिट केल्विन। अब जरा देखिए क्या होती है। ये कहते हैं कि no process is possible in which the sole result is the absorption of heat from a reservoir and is complete conversion into work. इसका कहने का मतलब ये होता है कि अभी तक कोई ऐसा हमने इंजन नहीं बनाया है, ठीक है भाई, कभी ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाया है कि जितनी कैलोरी हम उसके अंदर दे रहे हैं, जितनी हीट हम उसको दें, वो उसके बराबर एग्जैक्टली उतना वर्क डन कर दे। जैसे उदाहरण के लिए मैं मान लेता हूं, उदाहरण के लिए कोई इंजन है, इंजन में हम क्या डालते हैं भाई, पेट्रोल डालते हैं, डीजल डालते हैं, एक तरह से कैलोरी डालते हैं, है ना भाई, ताकि वो हीट प्रोड्यूस करे। तो कहने का मतलब क्या है कि जब वो पेट्रोल या डीजल उसके इंजन के अंदर जाता है और जलने के बाद हीट जो प्रोड्यूस करता है, तो जितनी हीट प्रोड्यूस होती है उसके बराबर वर्क डन नहीं मिलता, उसके बराबर हमें काम नहीं मिलता। तो हम यही कहेंगे मेरे बच्चों कि आज तक ऐसा कोई इंजन बना ही नहीं है जिसकी एफिशिएंसी 100% हो, जिसकी एफिशिएंसी 100% हो। आप लोग इस स्टेटमेंट से रिलेटेड एक इंजन पढ़ेंगे जिसका नाम होगा कार्नोट इंजन। और ये कार्नोट इंजन या इसकी जो एफिशिएंसी का डेरिवेशन है ये आप फिजिक्स में पढ़ेंगे बेटा जी, और I hope sir ने आपको कराया भी होगा। तो वहां पर आप कार्नोट इंजन के जो है एफिशिएंसी वाले क्वेश्चन कर लेना, बड़े सिंपल पढ़ेंगे। लेकिन ये बात क्लियर है कि ये जो स्टेटमेंट है ये केमिस्ट्री के अंदर आ सकती है कि विच स्टेटमेंट इज करेक्ट और which statement is incorrect, right. चलिए अब बढ़ते हैं हम एक नए टर्म के लिए जिसका नाम हो जाएगा Entropy. और अब हम ये समझेंगे कि Entropy का मतलब क्या होता है। Entropy का मतलब क्या होता है, प्लीज समझिएगा। जैसे सपोज करिए एंट्री, Entropy का मतलब होता है बिखरावपन, है ना भाई। बिखरावपन का मतलब होता है रैंडमनेस, उल्टा सीधा कुछ भी पड़ा है बस वो Entropy है। जो ऑर्डर में नहीं है, जो ऑर्डर में नहीं है और डिसऑर्डर में है, उसी को Entropy कहते हैं। देखो मैं यहां पर डेफिनेशन करता हूं, Entropy is defined as the Entropy is defined as the degree of randomness. ये छोटी सी एक इसकी क्या हो जाएगी डेफिनेशन। और इसमें अगर आप कभी देखोगे तो इसको भी आप Entropy को डायरेक्ट नहीं कैलकुलेट कर सकते, हमेशा Entropy चेंज कैलकुलेट करेंगे। आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो Entropy चेंज होता है, चेंज इन Entropy, वो बराबर होता है बेटा, इसको हम एच से डिनोट करते हैं, पहले मैं लिख देता हूं, it is a state function, it is a state function and an extensive extensive property. ठीक है भाई, it is represented, it is, it is represented by S. ठीक है, तो अब जरा देखिए एस की जब हम बात करेंगे तो एस आप डायरेक्ट कैलकुलेट नहीं करते, हमेशा चेंज इन एस कैलकुलेट करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि एंथैल्पी को रिप्रेजेंट करते हैं एच से, लेकिन हम एच कैलकुलेट नहीं करते थे, डेल्टा एच कैलकुलेट करते थे, क्योंकि वो एच हम तभी कैलकुलेट कर सकते हैं जब हम स्टैटिकल thermodynamics पढ़ेंगे। लेकिन अभी हम लोग जो है इलेवन, ट्वेल्थ, I T, JEE और I T advance के सिलेबस में जो है सिर्फ हम क्लासिकल thermodynamics पढ़ते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर डेल्टा एस यानी डीएस कैलकुलेट करेंगे। और डीएस जो बराबर होता है वो होता है change in heat at temperature. देखिए एक होता है change in heat with respect to change in temperature DT, वो होता है हीट कैपेसिटी, ये होता है एग्जैक्टली टी के बराबर। ठीक है, तो इसकी जो यूनिट होगी वो समझिएगा क्या है। ठीक है भाई, यूनिट देखिएगा क्या होती है। यूनिट होगी इसकी हमारे पास क्या, ऊपर है इसकी जूल, राइट, और यदि हमारे पास एक मोल के लिए होगी तो जूल पर मोल भी हो सकती है, और नीचे क्या हो जाएगा हमारे पास टेम्परेचर यानी केल्विन। तो हमारे पास अगर हीट की यूनिट दे रखी होगी जूल पर मोल, तो ये हो जाएगी जूल पर मोल पर केल्विन। ठीक है भाई, जब हमें डीक्यू की वैल्यू जूल पर मोल दे रखी होगी। कई बार क्या होता है कि वो सिर्फ जूल में दे रखी होती है, तब हमारे पास इसकी जो यूनिट है, है ना भाई, इसकी जो यूनिट है वो जूल पर केल्विन भी आपको देखने को मिलेगी। क्लियर है? तो ये होती है Entropy. हाँ, Entropy एक तरीके से आप लोगों ने ये पता लग गया कि सर डेफिनेशन हमें रट गई, एस से रिप्रेजेंट करते हैं, ये बात हमें समझ में आ गई, ये फॉर्मूला भी हम रट ही लेंगे, लेकिन इसको हम फील कैसे करें, ये Entropy होती क्या है, तो जरा देखिए मेरे बच्चों। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक डायग्राम बनवाया था जो कि ये था, और यहां पर मैंने आपको एक बात बोली थी। सपोज करिएगा, मान लो ये जो क्लाउड बना है, ये जो क्लाउड बना है इसके अंदर जो पानी है वो मैंने मान लिया हजार लीटर पानी है, हजार लीटर पानी है, और यही हजार लीटर पानी पहले कहां पर होगा बेटा जी, समुद्र के अंदर होगा, ओशन के अंदर होगा। तो वही हजार लीटर पानी मैंने यहां पर मान लिया जो यहां से इवेपोरेट होकर वो क्लाउड बन गया। तो आप समझने की कोशिश करिएगा, जब इसके समुद्र के पानी के हजार लीटर की बात करेंगे तो वो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बहुत फिक्स सा रहेगा, आसपास ही रहेगा। बोलिए आपको सर बिल्कुल, यानी हम ये बात कहेंगे कि यहां पर जो हजार लीटर होगा, यहां पर जो हजार लीटर होगा हमारे पास, उसमें पार्टिकल थोड़े बहुत पास पास रहेंगे, पर जैसे जैसे इवेपोरेशन होगा तो पार्टिकल के बीच की दूरी बढ़ती जाएगी, तो जो उनका फैलाव होगा, जो उनका बिखरावपन होगा, वो क्या हो जाएगा, बहुत ज्यादा हो जाएगा। ये बात समझते हैं आप कि नहीं समझते? बोलो। आप कहोगे सर बिल्कुल ये बात समझ गए। चलिए ये बात आपको एक क्लियर हो गई। दोबारा अगर चलो ये बात भी नहीं समझ में आई तो फिर से अपना वही बोतल वाला मेथड लेके आते हैं भाई।
अब सपोज करिए ये इसमें पानी है और बहुत थोड़ा सा पानी है, ठीक है। अगर इसमें बहुत थोड़ा सा पानी होगा और मैंने थोड़ा सा पानी ऐसे, बहुत देखो सिर्फ इतना सा पानी, ध्यान से देखना, सॉरी सॉरी सॉरी, ध्यान से देखना भाई, सिर्फ इतना सा पानी, एक ड्रॉप डाली और ये जो पानी है नीचे की साइड ये बहुत जगह पर बिखर गया, यानी इसके पार्टिकल बहुत जगह पर चले गए। वही थोड़े से वाटर मॉलिक्यूल सिर्फ इतने से हिस्से में थे, इतने से हिस्से में, लेकिन बाहर जाने के बाद वो क्या हो जाएंगे भाई, फैल जाएंगे, और यदि वो फैलेंगे तो उनकी रैंडमनेस बढ़ जाएगी। अच्छा, ऐसे भी समझ नहीं आया, देखो भाई ये फिनोमिना है, ठीक है। सपोज करिए मेरा जो मुंह है उसका वॉल्यूम होगा कुछ ना कुछ, अरे तो मैं पी गया यार, दोबारा देखते हैं, ठीक है। सपोज करिए हम्म हम्म <laughs> देखिए मैं बता रहा हूं, मैंने थोड़ा सा पानी, बाकी ज्यादातर पी लिया था, बहुत थोड़ा सा पानी ऐसे कर दिया। आप भी करके देखना, ठीक है। जब आप करके देखोगे तो जरा आपको समझ में आएगा कि यार जो थोड़ा सा पानी सिर्फ इतने से हिस्से में आ रहा था मेरे मुंह में या मतलब बोतल में, वो जब मैंने ऐसे कर दिया या उसमें स्प्रे की तरह उसको बाहर करा तो उसके पार्टिकल बहुत सारे एरिया में फैल गए। और जब वो पार्टिकल बहुत सारे बड़े एरिया में फैल जाएंगे, इसका मतलब क्या होगा भाई, उनकी रैंडमनेस बढ़ जाएगी। और जब उनकी रैंडमनेस बढ़ जाएगी, इसी को हम Entropy कहते हैं, डिग्री ऑफ रैंडमनेस। कि जो रैंडमनेस आपको चेंज होती नजर आ रही है उसी को हम क्या कहते हैं, Entropy, ठीक है। और Second Law of Thermodynamics कैसे बीट करता है फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics को, जरा देखिए। वो ये बात कहता है कि दुनिया में वो प्रोसेस पॉसिबल है, दुनिया में वो प्रोसेस पॉसिबल है जिसमें Entropy बढ़ती हो। अच्छा, तो लोगों ने पहले क्या काम कर दिया, ये बात मान गए कि भाई चलिए अगर हम बात करें इसकी कि Entropy बढ़ रही है घट रही है, तो चलो देख लेते हैं भाई। सपोज करिए यहां पर Entropy S1 होगी इस हिस्से में, और जब ये यही वाटर क्लाउड बन गया होगा तो Entropy क्या हो गई होगी, S2। हमें ये बात तो पता है कि क्लाउड में पानी बहुत दूर दूर होता है और समुद्र में पानी बहुत पास पास होता है। अगर मुझे चेंज इन Entropy निकालना पड़े तो वो S2 minus के S1 निकालना पड़ेगा। और चूंकि हम ये बात जानते हैं कि S2 is greater than S1, S2 is greater than S1, तो यहां से एक बात समझ में आएगी कि डेल्टा एस इसके लिए क्या हो गया, पॉजिटिव, और उनकी बात सच भी हो गई भाई कि अगर Entropy पॉजिटिव है, Entropy अगर बढ़ती है तो वो प्रोसेस क्या हो जाएगी, स्पॉन्टेनियस, ऐसा उन्होंने मान लिया। आगे चल के बताऊंगा कि इस वाले लो में भी क्या कमी रह गई थी, ये भी क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी को सही तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाया था। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि स्पॉन्टेनिटी को फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics ने एक्सप्लेन कर दिया, नहीं, उसमें भी कमी थी। वो सिर्फ इतना कहकर चले गए कि जो प्रोसेस एक्सोथर्मिक होगी वो हो जाएंगी और जो नहीं होंगी, जो एंडोथर्मिक होगी वो नहीं होगी। पर हमने ये भी देखा कि एंडोथर्मिक प्रोसेस भी हो रही है। फिर सेकंड लॉ ऑफ thermodynamics कहता है कि भाई क्राइटेरिया ऑफ Entropy एंथैल्पी से देखते ही नहीं है, डेल्टा से देखते ही नहीं है कि वो एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक है। वो कहते हैं कि मुझसे देखो मैं Entropy हूं, Entropy अगर बढ़ेगी तो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस हो जाएगी, और उन्होंने ये वाली बात भी एक्सप्लेन कर दी जो उससे नहीं हो रही थी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics से। चलो ये बात तो समझ में आ गई। अब मैं आपको बताऊंगा कि ये लो भी कहां पर फेल होगा, लेकिन आगे चलकर फेल होगा, ठीक है, अभी नहीं है। वापस आते हैं, come to the point, come to the point वापस। ये दोनों स्टेटमेंट याद हो गई आप लोगों को। अब मैं बात करूंगा कि हमें Entropy समझ में आ गई, इसकी यूनिट समझ में आ गई। अभी जो Entropy है ना, ये वेरियस टाइप की होती है और इसके कैसे कैसे क्वेश्चन आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। उदाहरण के लिए, उदाहरण के लिए आप लोग एक बात बताएं यार, entropy calculation of various process is given below, एक बार देख लेते हैं भाई, ठीक है। पहले हम बात करेंगे अलग-अलग प्रोसेस के लिए Entropy कैलकुलेट करेंगे, लेकिन उसमें भी, उसमें भी क्या होते हैं कि भाई जरा देखिए, प्लीज समझना मेरी बात। सबसे मैं Entropy के अलग-अलग टाइप बताऊंगा। जैसे सपोज करिए आप लोगों के पास H2O लिक्विड है, H2O आइस है या सॉलिड है। अगर आप इसको कन्वर्ट करते हो क्या H2O, H2O लिक्विड में, तो आप क्या करोगे बेटा, इसको मेल्ट करोगे, इसको फ्यूज करोगे, बोलिए। तो यहां पर क्या दे रखा होगा जरा देखिए, इस सॉलिड को मेल्ट करने के लिए, लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए एक एंथैल्पी की आवश्यकता पड़ती है, एक हीट की आवश्यकता पड़ती है, जिसको हम क्या कहते हैं, एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। और आप लोग ये भी जानते होंगे कि जब हम सॉलिड लिक्विड को, सॉलिड वाटर को लिक्विड में कन्वर्ट करेंगे तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर की भी आवश्यकता होगी। जैसे हम लोग जानते हैं कि वाटर का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस, यानी टी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, 273 केल्विन। ऐसे ये स्टेटमेंट तो आपको पता हो सकती है भाई, न्यूमेरिकल में भी दे रखी होगी। वो पूछेगा कि डिग्री, सॉरी इसमें Entropy चेंज कितना हुआ, तो जरा देखिए, हम लोग ये बात तो जानते ही होंगे बेटा कि जो एंथैल्पी चेंज होता है वो हीट चेंज के बराबर ही होता है जब कांस्टेंट प्रेशर होता है, और हमने प्रेशर कहीं पर चेंज करा नहीं है क्योंकि सराउंडिंग में प्रेशर तो कांस्टेंट ही रहेगा। तो हम लोग क्या करेंगे बेटा यहां पर कि डेल्टा एस का जो फॉर्मूला होगा वो डी क्यू बाय टी हमने पढ़ा था, हाँ या ना। लेकिन अगर हम वेपोराइजेशन कर रहे होंगे तो हम बोलेंगे डेल्टा एस ऑफ वेपराइजेशन, यानी Entropy ऑफ वेपराइजेशन जो बराबर होगी डेल्टा एच, नहीं वेपराइजेशन नहीं है तो फ्यूजन है, सॉरी सॉरी बेटा सॉरी, ये क्या हो जाएगी हमारे पास? डेल्टा एच फ्यूजन, ठीक है। तो यहां पर भी हम क्या लिखेंगे? डेल्टा एस फ्यूजन और बराबर किसकी होगी? Delta H by delta H by T. और टी कौन सा होगा? मेल्टिंग पॉइंट या फ्रीजिंग पॉइंट। और आप लोग ये बात जानते होंगे मेरे बच्चों, क्या आप लोग ये बात जानते होंगे कि जब कभी भी हम मेल्टिंग करते हैं, है ना भाई, उस कंडीशन में टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आता, तब टेम्परेचर में कोई भी चेंज नहीं आता, टेम्परेचर फिक्स रहता है जब तक कि सारा का सारा सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट ना हो जाए। तो ये तो हो गया आपके पास एक। दूसरा देखेंगे भाई, दूसरा देखेंगे, दूसरा क्या होगा जरा देखिए भाई। सपोज करिएगा अगर आपके पास ये फिनोमिना है, H2O liquid को आप कन्वर्ट करना चाहते हो H2O vapour में, तो आप लोग जानते होंगे कि जब हम लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट करते हैं वाटर में, तो वहां पर भी टेम्परेचर फिक्स रहता है यदि प्रेशर 1 एटीएम है तो, ठीक है, यानी प्रेशर कांस्टेंट है तो। तो टेम्परेचर मान लीजिए हमने 100 डिग्री सेल्सियस कह लिया, या इसको हम 373 केल्विन कह लें, और जो हीट हमारी लगेगी उसको बोल देंगे एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन। आया ना? आप कहोगे सर बिल्कुल ये बात तो हमें समझ में आ गई। यहां पर भी टेम्परेचर वेरी नहीं कर रहा है और एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन भी दे रखा है, रिवर्सिबल का साइन भी होगा। तो अगर मुझे यहां पर Entropy चेंज कैलकुलेट करना हो तो मैं कहूंगा कि Entropy चेंज ऑफ वेपराइजेशन बराबर होगा heat of change of vaporisation divide by boiling point. ठीक है भाई, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा बेटा जी, दूसरा फॉर्मूला आ गया Entropy का, Entropy का फॉर्मूला आ गया भाई। आगे देखिए, आगे देखिए, ये फॉर्मूला आ गया। आगे देखिए बेटा, आगे कंडीशन क्या है। अब मैं बात करूंगा भाई कि मान लीजिए मेरे पास आयोडीन सॉलिड है और मैंने इसको डायरेक्ट, मैंने डायरेक्ट क्या कर दिया बेटा जी, आयोडीन गैस में कन्वर्ट कर दिया। समझिएगा इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, जब सॉलिड को गैस में कन्वर्ट करते हैं डायरेक्ट बिना लिक्विड में चेंज हुए, इसको हम बोलते हैं बेटा जी सब्लिमेशन। क्या बोलेंगे? सब्लिमेशन। और आप लोग जानते होंगे सब्लिमेशन में जो एंथैल्पी होती है उसको क्या बोलते हैं, एंथैल्पी ऑफ सब्लिमेशन। बोलिए आपको कि सर बिल्कुल। और यहां पर टेम्परेचर भी क्या होगा, फिक्स होगा, सेम टू सेम। ये जो प्रोसेस है इसको क्या बोलेंगे, फ्यूजन। इसको क्या बोला हमने, वेपराइजेशन। अगर मुझे इस कंडीशन में Entropy कैलकुलेट करनी हो तो डेल्टा एस जो होगा, क्या वो enthalpy of sublimation divide by T, ये फॉर्मूले के हिसाब से हम Entropy चेंज कैलकुलेट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? आप कहोगे सर ये बात तो हमें समझ में आ गई, ये बात तो हमें समझ में आ गई है।
ये बात तो हमें समझ में आ गई है कि सर डेल्टा एस की वैल्यू जब टेम्परेचर सेम रहेगा, चेंज नहीं होगा, तब हमारे पास इस इन फॉर्मूलों से कैलकुलेट करनी है। आगे देखिए, अब हम बात करेंगे entropy change in various process given the below, वो अलग चीज है। पर मैं आपको एक बात बताता हूं, जैसे अलग-अलग प्रोसेस होती है, आइसोथर्मल, आइसोबारिक, एडियाबैटिक, आइसोकोरिक, इनमें अगर कभी हमें Entropy चेंज करनी पड़ जाए तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ठीक है भाई। तो मैं आपको वापस एक बात बताना चाहूंगा मेरे बच्चों, जरा देखिए, आपको एक बार मैं डेरिवेशन की बात नहीं करूंगा, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं करूंगा, सिर्फ आपको एक इक्वेशन याद रखनी है, ठीक है भाई, डेरिवेशन नहीं, सिर्फ एक इक्वेशन याद रखनी है और उस इक्वेशन से ही बार-बार अपना दिमाग लगाकर अपना करेक्ट आंसर निकालना है। जरा देखिए, अगर आपको अलग-अलग प्रोसेस में निकालना हो कभी Entropy, तो Entropy निकालने के लिए आप लिखेंगे delta S NCV natural log T two by T one. समझिएगा, वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट, राइट, वॉल्यूम कांस्टेंट है तो हम दो वॉल्यूम लेंगे और यहां पर आएगा एन आर, ठीक है भाई, N R natural log V two by V one. आप लोगों को यह रखना है V two by V one अगर वॉल्यूम चेंज होता है तो। दूसरा, आप सेम टू सेम फॉर्मूला, जैसे एनसीवी लिया है ऐसे आप एनसीपी लिख सकते हो, नेचुरल लॉग सेम रहेगा, T two by T one वो बता देगा, और प्लस के N R natural log P one by P two ऐसे करना है। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, अगर किसी न्यूमेरिकल में दो प्रेशर दे रखे हो तो वो फॉर्मूला जाएगा, दो वॉल्यूम दे रखे हो तो ये वाला फॉर्मूला जाएगा, और दोनों फॉर्मूले बराबर हैं, ये भी बात ध्यान रखनी है। अगर किसी बच्चे ने ये रिलेशन एक बार रट लिया, ये रिलेशन उसको अगर एक बार समझ में आ गया, तो बेटा जी यहां से वो अपने आईआईटी में आने वाले एक क्वेश्चन को तो बड़ी आसानी से कर देगा। कैसे होगा? आईआईटी में बहुत रेयर चांस होते हैं कि भाई इसके ऊपर न्यूमेरिकल आए, न्यूमेरिकल आने के चांसेस कम है, लेकिन फॉर्मूला याद रखने के भी क्वेश्चन बनते हैं। कई बार ऐसा क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, या कौन सा रिलेशन सही है, कौन सा रिलेशन सही नहीं है। अब हमने ओवरऑल डेल्टा एस का फॉर्मूला कर लिया याद, या तो ये या ये, दोनों बराबर करने हैं। अब जरा देखिए बेटा, जैसे ही मैं आगे बढ़ा और मैंने कहा कि भाई चलो आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में बात करते हैं कि आइसोथर्मल प्रोसेस के बारे में कौन सा फॉर्मूला लगना चाहिए। तो जरा देखिए, आइसोथर्मल का मतलब क्या हो गया कि टेम्परेचर मेरे पास क्या हो जाएगा, बोलिए। आप कहोगे सर आइसोथर्मल का मतलब हो जाएगा टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, चेंज इन टेम्परेचर जीरो के बराबर रहेगा, यानी T1 बराबर क्या रहेगा, T2 के बराबर, T1 क्या रहेगा, T2 के बराबर रहेगा कि नहीं? आप कहोगे सर बिल्कुल। अब मुझे पता है कि डेल्टा एस का जो फॉर्मूला है वो क्या है, NCV natural log T2 by T1 plus के N R natural log V two by V one, या तो ये हो सकता है, या क्या था बेटा जी, N R sorry N C P natural log T two by T one plus और N R natural log P one by P two, ये हो सकता है। अब आप क्योंकि जानते हैं कि T1 और T2 की वैल्यू बराबर है, तो T1 और T2 आपस में क्या हो जाएंगे, कैंसिल। ये पूरा टर्म किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर। सेम टू सेम यहां पर भी होगा, T1 और T2 दोनों बराबर हैं, ये पूरा टर्म किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर, क्योंकि नेचुरल लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है भाई। हाँ या ना? आपको कि सर ये बात तो हमें समझ में आ गई। तो आप लोग क्या करोगे, अगर कभी भी आपको आइसोथर्मल प्रोसेस दे रखा हो किसी न्यूमेरिकल में, अगर दो वॉल्यूम दे रखे हो तो आप लिखेंगे N R natural log V two by V one, या तो ये फॉर्मूला होगा। और यदि उस न्यूमेरिकल में दो प्रेशर दे रखे होंगे तो आप लिखेंगे N R natural log P one by P two, और आपका कोई भी आंसर गलत नहीं कर सकता अगर आपको ये बात याद रहेगी तो, कंफर्म बता रहा हूं। आगे देखिए नेक्स्ट क्या है हमारे पास, एक क्वेश्चन आया सेम इसी के ऊपर। इसने बोला है, इसने बोला है क्या भाई, इसने बोला है कि oxygen gas weighing 64 gram is expanded from 1 ATM to 0.0.25 ATM, इतना दिया हुआ है। और टेम्परेचर क्या दे रखा है, 30 डिग्री सेल्सियस, यानी कांस्टेंट है। What is the entropy change assuming the gas of to be ideal. Please समझना मेरी बात, मैं क्या कह रहा हूं। प्रेशर क्या है यहां पर, प्रेशर हमारे पास वेरी कर रहा है, दो प्रेशर है, टेम्परेचर क्या है, एक ही दे रखा है, यानी कांस्टेंट टेम्परेचर है। प्रोसेस कौन सी होगी, आइसोथर्मल। तो डेल्टा एस का कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, डेल्टा एस का फॉर्मूला लगाएंगे क्या बेटा जी, डेल्टा एस बराबर हो जाएगा एन आर नेचुरल लॉग, जब दो प्रेशर होते हैं तो हमारे पास P one by P two लगाते हैं, राइट, क्योंकि आप लोग जानते होंगे आइसोथर्मल के लिए दो प्रेशर के लिए मैंने ये लिखवाया था N R natural log P one by P two, यही दिया था। अब जरा देखो बेटा, फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। P1 की वैल्यू आप लोग जानते हो 1 ATM है, P2 की वैल्यू आप लोग जानते हो 0.25 ATM है। आपको क्या निकालना है, R की वैल्यू भी उसने दे रखी है 8.3, N की वैल्यू चाहिए। अब आप लोग ये बात जानते होंगे कि जो वेट ऑफ O2 दिया हुआ है हमें, वो कितना दिया है भाई, वो दे रखा है 64 ग्राम। और हम लोग जानते हैं कि मोलर मास कितना होता है O2 का बेटा जी, आप कहोगे सर 32। अगर मुझे मोल कैलकुलेट करने हो तो given mass by molar mass वाला फॉर्मूला होता है कि गिवन मास तो हो गया 64, मोलर मास हो गया 32, सॉल्व करेंगे तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी 2। तो एन की वैल्यू 2, आर की वैल्यू दे रखी है, नेचुरल लॉग को आप देखोगे तो नेचुरल लॉग 4 की वैल्यू भी दे रखी है 1.4, यहां पर पुट करोगे और मुझे ए बी सी डी में करेक्ट आंसर बताओगे। इस क्वेश्चन का नाम हो जाएगा जी कटप्पा, ध्यान रखना है आप लोगों को।
समझ में आया कि नहीं? बहुत सिंपल होगा। बस मैं आपको बता रहा हूं कि कोई भी न्यूमेरिकल बहुत बड़ा नहीं होगा कि आधे पेज का, एक पेज का, नहीं नहीं, बहुत सिंपल। लेकिन बस क्या है कि आपको अपना दिमाग चलाना है कि कौन से टर्म पे कौन सा फॉर्मूला लगाएं, बस इस बात का पता होना चाहिए। चलिए अब बात करते हैं हम आगे। जैसे ही मैं आगे बढ़ूंगा, अब मेरे पास एक प्रोसेस आ गई है आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबारिक प्रोसेस का मतलब क्या हो गया भाई कि प्रेशर कांस्टेंट है। मुझे एक बात का पता है कि मैंने जब प्रेशर कांस्टेंट होता था तो भाई डेल्टा एस का एक फॉर्मूला पढ़ा था, वो क्या था? NCP natural log T2 by T1 plus K NR natural log P1 by P2। ये Entropy चेंज का फॉर्मूला था जो कि हमें याद करने के लिए बोला था कि भाई वो इक्वेशन तो एक बार याद कर ही लो यार। अब जरा देखो बेटा, अगर मैं कहता हूं आइसोबारिक, it means क्या होगा कि प्रेशर हमारे पास कांस्टेंट है जी, प्रेशर कांस्टेंट है तो चेंज इन प्रेशर कितना हो जाएगा? जीरो, यानी P1 बराबर हो जाएगा कितना? P2 के बराबर। और यदि P1 और P2 दोनों बराबर हो गए तो ये कैंसिल हो जाएंगे और यहां पर नेचुरल लॉग वन बचेगा, नेचुरल लॉग वन की वैल्यू जीरो होगी तो आप जीरो कर देना भाई। आप क्या कर दो, जीरो कर दोगे यार। अब बचेगा क्या, सिर्फ ये डेल्टा एस बराबर N C P natural log T two by T one. आपको मैं एक बात बताना चाहूंगा कि एक बार ऐसा क्वेश्चन आया था कि इनमें से कौन सा करेक्ट रिलेशन है आइसोबारिक प्रोसेस के लिए, इनमें से कौन सा करेक्ट रिलेशन है आइसोबारिक प्रोसेस के लिए। Option A, option B, option C, option D में अलग अलग फॉर्मूले लिखे थे। तो आपको पहले तो ये ध्यान रखना है कि फॉर्मूला कौन सी प्रोसेस के लिए कौन सा आ रहा है, और वो सिर्फ एक ही जगह से आएगा, वो सिर्फ एक ही जगह से आएगा, कहां से? इस वाली इक्वेशन से। अगर कांस्टेंट प्रेशर है तो आप लोगों को इधर वाला समझ में आ जाएगा, कांस्टेंट प्रेशर पे सीपी ले रखा है, फिर दो प्रेशर होंगे तो P1 और P2 आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, सिर्फ यही तो बचा। इस तरीके से आपको करना है। आगे सेम टू सेम जरा देखेंगे। अगर मैं बात करता हूं आइसोकोरिक प्रोसेस के बारे में, किसके बारे में बात कर रहा हूं जी? आइसोकोरिक प्रोसेस के बारे में। आप लोग ये बात जानते हो कि आइसोकोरिक प्रोसेस का मतलब होता है कि वॉल्यूम इस बार हमारे पास क्या रहेगी? कांस्टेंट, वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आएगा, तो चेंज इन वॉल्यूम कितना हो जाएगा? जीरो, और V1 बराबर क्या हो जाएगा? V2। अब आप बताइएगा जब हम कांस्टेंट वॉल्यूम लेंगे तो हीट कैपेसिटी भी कौन सी लेंगे? कांस्टेंट वॉल्यूम वाली। और हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है डेल्टा एस का, उससे रिलेटेड कि सर डेल्टा एस बराबर होता है NCV natural log T2 by T1 plus K NR natural log V2 by V1। और चूंकि हम लोग जानते हैं कि चेंज इन वॉल्यूम बराबर है V1 और V2 की वैल्यू बराबर है, तो ये वैल्यू आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगी बेटा। यहां पर नेचुरल लॉग वन बचेगा, उसकी ओवरऑल वैल्यू कितनी हो जाएगी? जीरो। तो फॉर्मूला क्या होगा? डेल्टा एस बराबर NCV T2 by T1, और हमारे पास ये फॉर्मूला आ जाएगा भाई Entropy चेंज का।
समझ आई बात? ये फॉर्मूला कब लगाना है? जब हमारे पास आइसोकोरिक प्रोसेस होगी। आगे देखते हैं भाई, अब आगे हम बढ़े तो हमारे पास आया एडियाबैटिक प्रोसेस। अब एडियाबैटिक प्रोसेस से जरा देखिए क्या है। एडियाबैटिक प्रोसेस में आप लोगों को याद होगा टेम्परेचर भी चेंज होता है, वॉल्यूम भी चेंज होती है, प्रेशर भी चेंज होता है। चेंज क्या नहीं होती? हीट चेंज नहीं होती। डीक्यू की वैल्यू जीरो रहती है, चेंज इन हीट जीरो रहता है। तो हम कहेंगे तो भाई ऐसा होना है कि अगर कभी भी आपको इस टाइप का न्यूमेरिकल दे दिया गया तो आपके पास सारी चीजें चेंज हो रही तो होगा N C P natural log T two by T one plus K N R natural log P one by P two, क्योंकि प्रेशर भी चेंज हो सकता है और टेम्परेचर भी चेंज हो सकता है, बराबर होगा N C V natural log T two by T one. अगर मैं सी वी लेता हूं प्लस, तब मुझे लेना पड़ेगा N R natural log V two by V one. तो जरा देखो, किसी न्यूमेरिकल में दो प्रेशर दे रखे होंगे तो लेफ्ट हैंड साइड वाला देख लेना, और किसी न्यूमेरिकल में दो वॉल्यूम दे रखे होंगे तो राइट हैंड साइड वाला देख लेना। लेकिन हाँ, ये पूरी की पूरी इक्वेशन जो है वो एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए अप्लाई होगी, चाहे लेफ्ट हैंड साइड और चाहे राइट हैंड साइड। चलिए, जब हम ये बात सीख ही चुके हैं तो आगे बढ़ते हैं। हमारे पास एक क्वेश्चन है, यहां कहा गया है when one mole of an ideal gas is compressed to half of its initial volume and simultaneously heat to twice, उसको हीट भी करा गया और its temperature, the change in entropy is, जरा देखिए मेरे बच्चों, आप लोग जानते हैं वो जो भी गैस होगी उस गैस का जो एन है वो दे रखा है वन मोल, दे रखा है वन मोल, देख लो। और इसने कहा कि आपने कंप्रेस करा, इनिशियल वॉल्यूम जो थी वो क्या हो गई भाई, इनिशियल वॉल्यूम एंड, uh, कंप्रेस करने पर अगर मान लीजिए V1 की वैल्यू हमारे पास V है तो V2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, आधी हो गई V by two. ये बात समझ में आ गई। And Simon heat, heat to twice its temperature, उसने कहा कि अगर टेम्परेचर T1 था, टेम्परेचर T था, तो T2 जो होगा वो दो T हो जाएगा, डबल हो गया। पूछा कि Entropy चेंज कितना होगा, बहुत सिंपल है भाई। आप लोगों ने देखा कि भाई Entropy भी चेंज हो रही है, सॉरी टेम्परेचर भी चेंज हो रहा है, वॉल्यूम भी चेंज हो रहा है, और भाई यहां पर तो फिर वो वाला फॉर्मूला लग जाएगा कि डेल्टा एस बराबर N C V natural log T two by T one plus K N R natural log V two by V one वाला। अब आप देखो बेटा जी, एन तो हमने वन रखा हुआ है, रखो ना रखो एक ही बात है। सी वी मैंने एज इट इज कर दिया, नेचुरल लॉग टी टू की वैल्यू क्या हो जाएगी टू, और यहां क्या हो जाएगा वन, नेचुरल लॉग टू आ गया भाई, और प्लस प्लस, अब यहां पर क्या होगा, एन आर, एन मेरे पास एक है, आर मैंने एज इट इज रखा, नेचुरल लॉग we to की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा जी, we by two है ना, तो यहां पर मैं लिख दिया भाई we by two और we one की वैल्यू we थी तो कैंसिल आउट हो जाएगा ना, हाँ या ना। अब आप लोगों को एक बात याद होगी यार कि अगर मैं इस टू को ऊपर लेके जाऊं, इनवर्स करूं, तो मैं इसको लिख सकता हूं क्या बेटा जी, CV natural log two plus R natural log, इस वन बाई टू को मैं टू इनवर्स लिख सकता हूं भाई, आपको सर लिख सकते हो। और ये जब आगे आएगा तो क्या हो जाएगा बेटा जी, CV natural log two minus के आर नेचुरल लॉग टू, और जब यहां पर नेचुरल लॉग टू आप कॉमन लेंगे तो आपके पास आएगा सीवी, आपके पास आएगा बेटा जी क्या कि सीवी माइनस के टू are और यहां पर होगा नेचुरल लॉग टू। तो आप देखिए भाई करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, सीवी नेचुरल लॉग टू, अरे टू नहीं है तो आर ही था ना, सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ क्योंकि हमने माइनस बाहर लेकर आए, तो सीवी माइनस के आर नेचुरल लॉग टू। अब आप लोगों को बता रहे हैं कि भाई करेक्ट आंसर क्या होगा, इस क्वेश्चन का नाम हो जाएगा हमारे पास क्या, इसका नाम हो जाएगा भाई सन्नी देओल। पुराने जमाने में नलका फाड़ देता था, हाँ। तो भाई ऐसे करके आप लोगों को क्या करना है, सॉरी भाई तबीयत थोड़ी खराब चल रही है लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। तो आप लोगों का आंसर मैच होना चाहिए और आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स के अंदर क्या आंसर होगा। अब इसने कहा कि entropy change for the reaction, entropy change for the reaction के लिए कैसे कैसे क्वेश्चन जो है आईआईटी के प्रश्न, मतलब प्रश्न पत्र में पूछे जा सकते हैं, ये थोड़ा सा बताएंगे। जरा देखिए बेटा, entropy change for the reaction के बारे में आपको बताना चाहता हूं कि जैसे मान लीजिए कि ए इंटू में बी, सॉरी ए इंटू में ए या A plus B give C plus D, ये केमिकल रिएक्शन है। और आपके मन में खुद से ऐसे लिखा हुआ है कि यहां पर वन लिखा है, यहां पर टू लिखा है, यहां पर थ्री लिखा है, यहां पर वन लिखा हुआ है, ऐसे, ठीक है। और आप लोगों को इस रिएक्शन का Entropy चेंज निकालना है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि entropy change for the reaction अगर आप लिखोगे तो होगा summation of entropy change, entropy change, summation of entropy change of product minus के summation of entropy change of reactant. और कैसे होगा ये, ये भी मोलर Entropy चेंज। जरा देखिए आप लोगों को करना कैसे है, आपको मैं एक बार सिखा देता हूं। जैसे मान लीजिए मुझे Entropy चेंज इस रिएक्शन के लिए निकालना है, तो प्रोडक्ट कौन हो गया मेरे साथ, सी एंड डी। तो यहां पर आप लोगों को न्यूमेरिकल में मोलर Entropy की वैल्यू दे रखी होगी, मोलर Entropy. तो आप लिखेंगे molar entropy S M of C, ठीक है भाई। और जो भी स्टोकियोमेट्री होगी उसको तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। एक मिनट रुकना, मोलर Entropy को आप क्या कर दोगे, तीन से मल्टीप्लाई कर दिया आपने। फिर उसके बाद डी के लिए प्लस वन इंटू में मोलर Entropy ऑफ डी ऐसे लिखा होगा। अब आपने क्या काम कर दिया भाई, ये लिखा अलग, ये तो हो गया प्रोडक्ट की साइड का माइनस के। अब करेंगे हम रिएक्टेंट की साइड का। रिएक्टेंट वाली साइड में ए और बी है तो हम लिखेंगे ए के साथ स्टोकियोमेट्री वन है तो हम लिखेंगे delta S molar entropy of A plus के बी के साथ क्या है बेटा टू, तो टू इंटू में मोलर Entropy ऑफ बी। और बस ये वैल्यू सब की सारी आप लोगों को क्वेश्चन पेपर में दे रखी होगी, न्यूमेरिकल में दे रखी होगी, आपको वैल्यू रखनी होगी और वन टू कैसे मल्टीप्लाई करना है ये मैंने आपको बता दिया। Delta S of reaction directly आ जाएगा, ये मैं आपको बता देता हूं। आगे ये तो हो गया एक टाइप का, जब न्यूमेरिकल आएंगे एक, एक टाइप के कैसे क्वेश्चन आते हैं भाई कि जैसे मान लो ये अभी तो बताऊंगा आगे, अभी कैसे आएगा। मान लीजिएगा कि आपको चार पांच इक्वेशन दे रखी है और चार पांच इक्वेशन देने के बाद वो ये पूछेगा कि बताइए किस वाली रिएक्शन में Entropy बढ़ रही है या किस वाली रिएक्शन में Entropy घट रही है या किस वाली रिएक्शन में Entropy कोई खास चेंज नहीं आ रहा है Entropy में, ऐसे मान के चलना है। तो जरा देखिए अलग अलग रिएक्शन होंगे, Entropy जो होगी, Entropy चेंज जो होगा वो बिल्कुल सेम होगा चेंज इन Entropy एनजी में। समझना मेरी बात कि जिस रिएक्शन के लिए डेल्टा एनजी की वैल्यू जो होगी वही आपके लिए, वही साइन आपको डेल्टा एस के लिए लगाना है। उदाहरण के लिए अगर मेरे पास ये इक्वेशन है कि PCl5 gaseous है और इस रिएक्शन में मैंने लिखा PCl3 gaseous plus के Cl2 gaseous, तो मैं ये बात कहूंगा कि भाई यहां पर इस रिएक्शन के लिए अगर आप डेल्टा एनजी कैलकुलेट करोगे तो वो प्लस वन आएगा, क्योंकि राइट हैंड साइड में क्या हुआ बेटा जी, राइट हैंड साइड में गैस के दो मोल हैं, लेफ्ट हैंड साइड में गैस का एक मोल है, दो में से एक घटाओगे तो कितना बचेगा बेटा जी, एक पॉजिटिव आएगा या नहीं। तो हम यहां पर कहेंगे भाई कि इसके लिए जो Entropy चेंज होगा वो भी पॉजिटिव होगा यानी बढ़ेगी। क्यों हमने कहा, सपोज करिए कि पहले एक पार्टिकल था, अब जब वो टूटे तो दो पार्टिकल बन गए, तो पहले जो एक पार्टिकल घूम रहे थे अब वो टूट टूट कर दो बन गए, तो उनकी जो रैंडमनेस होगी वो और भी ज्यादा होगी, और रैंडमनेस अगर और ज्यादा होगी तो हम कहेंगे Entropy बढ़ेगी। तो बड़ा सिंपल तरीका है कि अगर जो भी डेल्टा एनजी आएगा पॉजिटिव नेगेटिव जीरो, उसी हिसाब से आपको डेल्टा लिखना है। आगे देखिए, मैंने कहा कि भाई कैल्शियम कार्बोनेट है, सॉलिड है, गिव्स कैल्शियम ऑक्साइड है, सॉलिड है, और प्लस CO2 है, गैसियस है, हाँ या ना? आपको सर ये बात तो हमें समझ में आ गई।
अब मैं क्या कहूँगा भाई, इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एनजी कैलकुलेट करूँगा तो प्लस वन हो जाएगी ना, क्योंकि प्रोडक्ट की साइड में एक मोल है गैस का और लेफ्ट हैंड साइड में तो एक भी नहीं है। तो मैं यहाँ पर कहूँगा कि भाई इस कंडीशन में डेल्टा एस फिर से बढ़ जाएगी, राइट, फिर से बढ़ जाएगी। आगे देखेंगे, आगे मेरे को कहा गया है कि मान लीजिएगा आपके पास ये रिएक्शन है N2 gaseous plus के थ्री एच टू गैसियस, ये रिएक्शन करके दो मोल अमोनिया के बनाते हैं गैसियस, और मुझे पता है कि इस वाली रिएक्शन में प्रोडक्ट के साइड क्या हो जाएगा, दो मोल गैस के, रिएक्टेंट की साइड में कितना हो जाएगा, एक मोल गैस का। तो मैं यहाँ पर क्या कहूँगा भाई, डेल्टा एनजी जो होगा वो हो जाएगा इसमें नेगेटिव, यानी कितना नेगेटिव बोलो, माइनस टू। तो आप लोगों को आइडिया लग जाएगा कि इस बार डेल्टा एनजी घटा है तो डेल्टा एस क्या हो जाएगी, डिक्रीज, यानी नेगेटिव। इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा। चलो भाई इस कॉन्सेप्ट के ऊपर एक क्वेश्चन कर लेते हैं। यहां पर क्या कहा गया है, ये क्वेश्चन आईआईटी 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए देखते हैं भाई क्या होगा। The process with negative entropy change, ऐसी प्रोसेस बताइए जिसमें नेगेटिव Entropy चेंज होती हो। देखिए बेटा, पहले वाली रिएक्शन की अगर मैं बात करूं, पहले वाली रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो आप लोग देखेंगे कि सर सी ए एस ओ फोर, मैंने आपको हिंट दे दिया है, ये सॉलिड है, और जब ये डिकम्पोज होगा सी ए ओ सॉलिड प्लस के एस ओ थ्री गैस ये बनेगी। इसके लिए डेल्टा एनजी की वैल्यू पॉजिटिव होगी और Entropy बढ़ेगी, जबकि यहां पर पूछा गया है कि नेगेटिव Entropy चेंज कहां पर आया, घटेगी कब। ऐसे ही मैं एक डी देवसेना दे देता हूं बेटा जी, और देवसेना का आंसर क्या हो जाएगा भाई, अमोनिया का सिंथेसिस करना है हमें N2 और H2 से। हम लोग जानते हैं कि N2 gaseous plus के थ्री एच टू गैसियस और गिव्स कितना आएगा भाई, टू एन एच थ्री गैसियस। देखो Entropy के ऊपर बहुत सिंपल क्वेश्चन आते हैं, ध्यान रखना मेरी बात, मैंने पहले ही बोला था। आप लोगों ने देखा सर इसमें तो डेल्टा एनजी की वैल्यू क्या हो गई, नेगेटिव। अब आप खुद सोचिए कि डेल्टा एस की वैल्यू क्या रही होगी, नेगेटिव या पॉजिटिव। और इस क्वेश्चन को करने में आपको 15 सेकंड से ज्यादा भी नहीं लगेगा टाइम, ठीक है भाई। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे, और इस क्वेश्चन का नाम हो जाएगा भाई क्या, इस क्वेश्चन का नाम रख देते हैं, चलो हम भाई क्या रखें यार, बढ़िया सा नाम बताओ भाई। चलिए इस क्वेश्चन का नाम हो गया दिल्ली, दिल्ली वाले क्वेश्चन का नाम बताएँगे भाई। आगे देखो बेटा, आगे हमारे पास क्या है, change in entropy is negative four. फिर से हमें बताना है कि कहां पर Entropy में चेंज नेगेटिव होगा, कहां पर Entropy में चेंज नेगेटिव होगा। देखिए भाई, आप लोगों को बताना चाहता हूं, ब्रोमीन लिक्विड से ब्रोमीन गैस बना, यहां पर तो आप लोग समझ जाएंगे डेल्टा एनजी, डेल्टा एनजी क्या आ गया, पॉजिटिव, ठीक है। फिर मैंने कहा कि यहां पर एक और में देखोगे तो यहां पर भी डेल्टा एनजी अगर आप देखोगे, राइट हैंड साइड में दो मोल हैं गैस के, लेफ्ट हैंड साइड में सिर्फ एक मोल है वाटर वाला गैस का, यानी ये भी प्लस वन, ये भी पॉजिटिव आएगा, बढ़ेगा। आप लोग जानते होंगे यहां पर प्रेशर टेन एटीएम है, यहां पर प्रेशर वन एटीएम है, यहां पर टेम्परेचर 400 केल्विन है, यहां पर टेम्परेचर 300 केल्विन है। मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा मेरे बच्चों, सुनिएगा मेरी बात, आप लोग समझने की कोशिश करिएगा। अगर मैं कहता हूं कि भाई मेरे पास नाइट्रोजन 10 एटीएम थी और फिर मेरे पास 1 एटीएम है, यानी क्या होगा कि स्टार्टिंग में एक सिलेंडर रहा होगा, स्टार्टिंग में एक सिलेंडर रहा होगा जिसको मैंने हाईली कंप्रेस रखा रहा और यहां पर 10 एटीएम प्रेशर था। अगर मान लीजिए मैं किसी तरीके से इस पिस्टन को ऊपर लेके चला जाऊं तो इसका प्रेशर क्या होगा, घटने लगेगा क्योंकि वॉल्यूम बढ़ेगा। बिकॉज वी नो दैट कि volume is inversely proportional to pressure ना भाई, volume is inversely proportional to pressure ना। और आगे मैंने क्या काम करा, आपको कहोगे सर जब इसमें आपको दूसरी कंडीशन में लेके जाओगे, दूसरी कंडीशन पे लेके जाओगे तो यहां पर प्रेशर क्या हो जाएगा, आप कहोगे सर प्रेशर तो हो जाएगा डिक्रीज, लेकिन वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इंक्रीज। और वॉल्यूम इंक्रीज होगा तो अब गैस के पार्टिकल ज्यादा दूर तक, मतलब ज्यादा वॉल्यूम में रैंडमनेस घूम सकते हैं, बिखर सकते हैं। तो आप कहोगे सर बिल्कुल। तो यहां पर रेड जो पार्टिकल थे वो पास पास थे, यहां पार्टिकल बहुत दूर दूर फैल गए, तो Entropy फिर से क्या हो गई, बढ़ गई। तो यहां पर भी क्या होगी बेटा, ये Entropy हमेशा बढ़ेगी। आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं, टेम्परेचर के इंक्रीज करने पर Entropy बढ़ती है। जैसे कभी भी देख लो आप लोग पानी को गर्म करो, गर्म करो, गर्म करो, गर्म करो, तो पानी वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा, Entropy बढ़ेगी, है ना। अगर आप सॉलिड को गर्म करोगे लिक्विड में तो वो भी Entropy बढ़ेगी, क्योंकि पहले सॉलिड में पार्टिकल बिल्कुल फिक्स रहते हैं, जैसे वो लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो फिर उनकी रैंडमनेस बढ़ जाती है, वो फैलते रहते हैं। तो कहने का मतलब होगा, एक बात ध्यान रखना है, entropy, entropy directly proportional to temperature, कि टेम्परेचर के बढ़ने पर Entropy बढ़ती है, यह बात ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। दूसरी चीज, एक नोट पॉइंट और बताना चाहूंगा मैं, यहां पर डी वाले ऑप्शन में पहले 400 केल्विन था, अब 300 केल्विन है, अमाउंट सेम है। जब टेम्परेचर घटा होगा तो सीधी सी बात होगी Entropy भी क्या हुई होगी बेटा जी, Entropy भी डिक्रीज हुई होगी, Entropy भी डिक्रीज हुई होगी। तो यहां से हमें बात समझ में आ गई है, तो करेक्ट आंसर होगा हमारे पास देवसेना। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा जी हमारे पास, देवसेना। आगे बढ़ते हैं भाई, ये क्वेश्चन आईआईटी जेईई मेंस में आया था 16 अप्रैल के दिन 2018 में, और यहां पर कहा गया था कि for which of the following process, किस प्रोसेस के लिए डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव होगी, यह आपको बताना पड़ेगा भाई। किस प्रोसेस के लिए डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव होगी। डायमंड, ग्रेफाइट दोनों सॉलिड हैं, डेल्टा एनजी क्या हो जाएगा बेटा जी, ऑलमोस्ट जीरो। यहां पर टेम्परेचर बढ़ा है, डेल्टा एस क्या होगा भाई? पॉजिटिव, टेम्परेचर के बढ़ने पर बढ़ती है। यहां पर देखोगे गैस के दो मोल, यहां पर गैस का एक मोल, डेल्टा एनजी क्या हो गया भाई? बोलिए, आप कहोगे सर पॉजिटिव, यहां पर भी डेल्टा एस क्या होगी? पॉजिटिव। अब आप समझिए पहले गैस का प्रेशर वन एटीएम था, अब गैस को दबाकर पांच एटीएम पे चला गया है, तो जब प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम क्या होगा? घटेगा। वॉल्यूम घटेगा तो गैस के पार्टिकल की जो रैंडमनेस है वो कम हो जाएगी। तो हम कहेंगे यहां पर डेल्टा एस जो होगा वो नेगेटिव होना चाहिए और करेक्ट आंसर होगा इसका बाहुबली। आईआईटी जेई के क्वेश्चन करने में मैं बता रहा हूं दस सेकंड से ज्यादा नहीं लगेंगे, लेकिन वो भी तब जब आप Entropy को अच्छे से फील कर लो। उसके बाद चलिए ये क्वेश्चन भी हो गया भाई हमसे, तो आगे बढ़ते हैं भाई। आगे हमारे पास एक नया क्वेश्चन है जो कि आईआईटी एडवांस में आया क्वेश्चन है। आईआईटी एडवांस में क्या है 2018 में, one mole of an ideal gas at 300 kelvin in thermal contact with surrounding expand isothermally from 1 litre to 2 litre against a constant pressure of 3 atm. In this process the change in entropy of surrounding हमें बतानी है क्या होगी। देखिए बेटा, आप लोगों को मैं एक बात बता देता हूं, आप लोग को क्या बात बतानी जरा समझिएगा क्लियरली। पहले तो आप डेल्टा एस निकाल लेंगे, डेल्टा एस निकाल लेंगे। डेल्टा एस किसके बराबर होगा आइसोथर्मल में? आपको याद होगा कांस्टेंट प्रेशर दे रखा है, ठीक है भाई, और दो अलग अलग वॉल्यूम दे रखे हैं, तो आपके पास क्या था एन आर, आपके पास क्या था formula N C V natural log T two by T one plus K N R natural log V two by V one. ये वाला फॉर्मूला दे रखा था आपको, याद है ना, दे रखा होगा। आगे देखिए, क्योंकि टेम्परेचर सेम रहेंगे, टी वन टी टू की वैल्यू सेम होगी, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये पूरा का पूरा टर्म जीरो के बराबर हो जाएगा, और डेल्टा एस किसके बराबर होगा बेटा जी? N R natural log V two by V one. ठीक है भाई। अब क्योंकि नेचुरल लॉग की वैल्यू दे नहीं रखी है तो हम इसको लॉग में कन्वर्ट कर लेते हैं। डेल्टा एस बराबर हो जाएगा 2.303 N R natural log V two by V one, और we to की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 2 लीटर। ठीक है भाई, we to की वैल्यू हो जाएगी 2 लीटर और we one की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 1 लीटर। जब आप यहां से वैल्यू पुट करोगे तो हमारे पास डेल्टा एस कितना आएगा भाई, बोलिए। आप कहोगे sir delta S will be 2.303, N की वैल्यू कितनी है? 1 मोल, तो एन की जगह पर 1 रखा, आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 8.314 लॉग, क्योंकि नेचुरल लॉग को जब लॉग में कन्वर्ट करते हैं ये लॉग आएगा भाई, तब 2.303 से मल्टीप्लाई करते हैं। तो यहां पर आएगा क्या भाई, लॉग, और V2 की जगह पर हो जाएगा 2 और 1। लॉग 2 की वैल्यू आप लोग जानते ही हो क्या होती है भाई। देखिए लॉग 2 की वैल्यू होती है आपके पास 0.3010। यहां पर वैल्यू रख देना चुपचाप, डेल्टा एस निकाल देना सिस्टम के लिए। अब आप समझेंगे मेरी बात, हमने जब कभी भी इस सिलेंडर में गैस को रखा होगा, मान लीजिएगा कि इस पॉइंट पर 1 लीटर था, 1 लीटर, ये एक्सपेंड हुआ तो ये 2 लीटर हो गया। तो भाई सिस्टम की Entropy क्या हो रही है, बढ़ रही होगी, सिस्टम की Entropy बढ़ रही होगी, लेकिन पहले Entropy और जो सराउंडिंग की Entropy होती है, बाहर की Entropy, वो घट रही होगी। क्यों घट रही होगी जरा देखिए। जब सिस्टम एक्सपेंड करता है तो इसके लिए हीट क्या होती है, पॉजिटिव। डीक्यू क्या होता है बेटा जी इसके लिए, पॉजिटिव। और आप लोगों ने एक Entropy का फॉर्मूला भी समझा होगा कभी लाइफ में कि डेल्टा एस बराबर होता है डीक्यू बाई टी। अगर delta S by positive by T होगा, या फिर इसका हम इंटीग्रेशन वगैरह कुछ भी करते हैं, वो एक अलग बात है। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव होगी तो डेल्टा एस पॉजिटिव किसके लिए आएगा, सिस्टम के लिए। तो सराउंडिंग के लिए वही वैल्यू क्या हो जाएगी, नेगेटिव। क्योंकि सराउंडिंग की तो क्या हो रही है, सराउंडिंग की तो हीट एक तरीके से डिक्रीज हो रही है ना भाई। तो जब आप सराउंडिंग की Entropy निकालोगे तो यहां पर आप निकालोगे भाई क्या, माइनस साइन लगा लेना, ठीक है, ये बात समझ जाना। या फिर ऐसे याद रख लो अगर आपको याद होगा, delta S system plus delta S surrounding बराबर जीरो, बराबर जीरो, वो भी कब, फोर रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए, कोई भी रिवर्सिबल प्रोसेस दे रखी हो उसके लिए। अब डेल्टा एस सिस्टम आप लोगों ने यहां से कैलकुलेट कर लोगे जो आपको दे रखा है, डेल्टा एस सराउंडिंग हमसे पूछा है, तो जरा देखो बेटा जी आईआईटी एडवांस 2016 का क्वेश्चन आपको कितना टफ लग रहा है, क्या बहुत टफ होगा बताइए? आपको किसी टफ तो नहीं है, हम आपको इसका आंसर निकालकर जरूर बताएंगे, वो भी कमेंट बॉक्स के अंदर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। अब हम बात करेंगे थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics के बारे में। क्या है थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics, जरा देखिए बेटा। थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics कहता है, थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics कहता है at absolute zero the entropy of perfectly crystalline substance is taken as zero, which means that, that at absolute zero every crystalline solid is in a state of perfect order and its entropy should be zero. देखिए ये आपको याद रखना पड़ेगा भाई, और इसको मैं समझाऊंगा आराम से कैसे, जरा देखिए। मान लीजिएगा कि मेरे पास एक आयनिक कंपाउंड है NaCl, और आप लोग ये भी जानते होंगे कि Na positive और Cl minus ऐसे ही हो सकते हैं, हाँ या ना। और कभी कभी भी इन्होंने अगर सॉलिड स्टेट में बनाया होगा, कभी भी सॉलिड स्टेट बनाया होगा, तो मान लेते हैं कि भाई जब कभी भी ये सॉलिड में अरेंज हुए होंगे तो सॉलिड स्टेट जब आप अगले साल पढ़ोगे ना तब आपको थोड़ा समझ में आएगा। तो जरा देखिए भाई, सपोज करिए कि ये छोटे छोटे ऐसे सॉलिड स्टेट में मैं बना रहा हूं थ्री डायमेंशनली। अगर यहां पर क्लोराइड होगा तो जरूरी सीधी सी बात है कि यहां पर Na plus होगा, इससे नेक्स्ट, इससे नेक्स्ट क्या होगा, क्लोराइड होगा, फिर उससे नेक्स्ट कौन होगा बेटा जी, Na plus, फिर उससे नेक्स्ट कौन होगा, Cl minus, फिर उससे नेक्स्ट होगा Na plus, फिर इससे नेक्स्ट क्या होगा, Cl minus. यानी Cl minus के आगे हमें पता है कि Na plus ही आएगा और Na plus के आगे भी हमें पता है Cl minus ही आएगा। और हमें अब आप लोगों को ये बात समझ में आ रही होगी कि यहां पर जो अरेंजमेंट का ऑर्डर होता है वो बिल्कुल फिक्स्ड है। सॉलिड स्टेट में वैसे ही पार्टिकल बिल्कुल फिक्स हो चुके हैं, वो घूम नहीं सकते, है ना भाई, कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ फिक्स है अपनी जगह पर ही। जब वो अपनी जगह पर ही फिक्स रहेंगे और उनकी पोजीशन भी सेम है जो उनकी होनी चाहिए, तो उनकी Entropy को हम क्या मानते हैं, जीरो, कि उनमें कोई Entropy चेंज नहीं होता, परफेक्टली क्रिस्टलाइन होते हैं वो, ठीक है भाई, at absolute zero. Absolute zero का मतलब क्या हुआ, जीरो केल्विन पर या माइनस के 273 डिग्री सेल्सियस पर। लेकिन इसके विपरीत अगर मान लीजिए मैं कोई कोवेलेंट कंपाउंड ले लेता हूं, फॉर एग्जांपल CO2 gas ले लेता हूं, CO2 gas में कोई पॉजिटिव नेगेटिव एंड तो होता नहीं है, है ना, वो कैसी होंगी बेटा जी, या CO2 छोड़िए CO ले लेते हैं, बहुत सिंपल है। CO आपके पास कैसी होगी कि C double bond coordinate bond O, यही होगा, इसमें कोई पॉजिटिव नेगेटिव एंड तो होगा नहीं। अगर मैं इसमें पॉजिटिव एक तरीके सॉरी अगर मैं इसमें सॉलिड स्टेट में लेकर जाता हूं एब्सोल्यूट जीरो पर, तो आप लोग ये समझेंगे, आप लोग ये समझेंगे कि C double bond O coordinate bond O, फिर O के बाद C double bond O coordinate bond O, आगे आपके पास C double bond O coordinate bond O, नीचे अब जरा देखिए C double bond O coordinate bond O, ऐसे बहुत सारे पार्टिकल होंगे जिनके बीच में वीक वांडरवाल फोर्स होगा, वीक वांडरवाल फोर्स होगा। ये फोर्स आपके पास पॉजिटिव नेगेटिव ऐसे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है, इलेक्ट्रोस्टैटिक इंटरेक्शन नहीं है जो आयनिक में होता है। लेकिन यहां पर कई बार पॉसिबिलिटी क्या होती है कि जो CO है हो सकता है कि वो OC ऐसे लिख दूं मैं, ऐसा भी तो हो सकता है कि वांडरवाल फोर्स के लिए कोई पॉजिटिव नेगेटिव एंड की जरूरत थोड़ी होती है, वो तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं बेटा जी, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो आप देखोगे कि यहां पर जैसे मैं कोई अरेंजमेंट कर रहा था सॉलिड स्टेट में, कोवेलेंट कंपाउंड के बीच में, तो कोवेलेंट कंपाउंड में रैंडमनेस परफेक्टली नहीं बैठती, मतलब परफेक्टली वो फिक्स नहीं होते। किसी में कोई पार्टिकल किसी तरह से होता है, किसी में किसी तरह से होता है, तो हो सकता है कि वहाँ पर थोड़ी बहुत रैंडमनेस रह गई हो, वो बिल्कुल भी परफेक्ट या आइडियल सॉलिड ना बना हो, जो बिल्कुल एक पैटर्न में ही अरेंज हो। जबकि आयनिक में ऐसा पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर Cl माइनस Na की जगह आ जाए और Na की जगह पर Cl माइनस आ जाए, तो वहाँ पर तो सिंपल सी बात है कि भाई नेगेटिव नेगेटिव चार्ज क्या कभी आ सकते हैं? आपको सर वहाँ पर आना ही पॉसिबल नहीं है। इसीलिए इनका जो पैटर्न रहता है वो बिल्कुल सेम रहता है throughout the solid, absolute zero पर, और यहाँ पर कोई पार्टिकल इधर उधर नहीं होता, इसीलिए इनमें Entropy चेंज नहीं होता, कोई रैंडमनेस नहीं होती। तो इस केस में हम क्या मानते हैं बेटा जी, Entropy चेंज जीरो के बराबर। लेकिन अगर हमारे पास कोई मॉलिक्यूलर सॉलिड होगा, कोई हमारे पास कोवेलेंट सॉलिड होगा, तो वहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि उनका पैटर्न चेंज हो जाए और रैंडमनेस हो। तो हम कहेंगे भाई इनके लिए पॉसिबल होगा कि entropy change does not equal to zero. ये बात ध्यान रखनी है। क्या होती वो एक अलग बात है, बस इसको स्टेटमेंट में ही याद रखना है थर्ड लॉ ऑफ thermodynamics को। और किसके लिए जीरो होती है बस इतना ध्यान रख लेना, परफेक्टली क्रिस्टलाइन सॉलिड के लिए और भाई कोवेलेंट सॉलिड के लिए जो है डेल्टा एस की वैल्यू जीरो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। बस इतनी सी आपको बात याद रखनी है। क्लियर है? अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो जरा देखिए बेटा, अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो अब जरा देखिए क्या है, जरा देखो भाई आगे हम पढ़ेंगे क्या भाई, गिव्स फ्री एनर्जी और क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊँगा क्या, अब हमारे पास अलग चलेगा सिस्टम क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी का, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि Second Law of Thermodynamics खत्म हो गया है और Second Law of Thermodynamics की अभी एक कमी बताना चाहूँगा मैं वापस। सपोज करिएगा इसके हिसाब से अगर मैं क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी की बात करूँ, Second Law of Thermodynamics में क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी की बात करूँ, यह कहता था कि भाई वो प्रोसेस जिनमें Entropy बढ़ती है वो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होगी और जिनमें Entropy घटती है वो प्रोसेस स्पॉन्टेनियस नहीं होगी। अब आपको मैं एक बात बता देता हूँ बेटा जी, आप लोगों ने ऐसे क्लाउड तो देखे होंगे, है ना, ऐसे क्लाउड तो देखे होंगे, बादल, और इन बादल में आपको यह भी पता होता है कि जो H2O होता है वो वेपर स्टेट में होता है, वेपराइज फॉर्म में होता है। और जब ये वेपर्स धीरे धीरे करके बरसती हैं, बरसती हैं, तो आप लोग ये बात समझ जाना भाई कि वहां पर वेपर है और जब ये बरसेगी तो पानी बहेगा, है ना, पानी क्या होगा भाई, बहेगा, और पानी बहे या ना बहे पानी फिक्स भी रहे। लेकिन जब हम वेपर से यानी गैस से लिक्विड में आते हैं तो वहां पर क्या हो जाता है, रैंडमनेस घट जाती है, क्योंकि गैस के पार्टिकल ज्यादा इधर उधर घूम सकते हैं, लिक्विड के पार्टिकल उतने इधर उधर नहीं घूम सकते। तो हम कहेंगे अगर यहां पर Entropy S1 थी और यहां पर Entropy S2 थी और हमें चेंज इन Entropy निकालना है S2 माइनस के S1, और हम लोग जानते हैं कि S1 is greater than S2, तो यहां पर डेल्टा S की वैल्यू क्या हो जाएगी, नेगेटिव। और यदि डेल्टा S की वैल्यू नेगेटिव है तो Second Law of Thermodynamics के हिसाब से ये प्रोसेस होनी नहीं चाहिए थी। लेकिन हमने तो अपने नेचर में देखा भाई, बारिश तो होती है, स्नोफॉल भी होता है, सब कुछ प्रोसेस स्पॉन्टेनियस है। इसका मतलब क्या हुआ कि Second Law of Thermodynamics भी क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी को समझा नहीं पाया। और क्राइटेरिया ऑफ स्पॉन्टेनिटी को समझाने के लिए अब हम पढ़ेंगे गिब्स हेल्महोल्ट्ज इक्वेशन, और वहां से आपको पता लगेगी भाई कैसे कैसे जो है कोई प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होती है और कौन कौन सी नहीं होती है। तो आई होप आज के लेक्चर में आपको मजा आया होगा, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।